निलो ये सब मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा दिल चाहिए तुम प्यार नहीं करोगी कोई बात नहीं मैं तुम्हें प्यार करता हूँ प्यार करते हो? तुम पागल हो क्या? इडियट मेरे जैसे लड़के से प्यार करके क्या करोगे तुम? शादे करूँगा ओके शादे करूड़ा इसका नाम सरस्वती है, इंतिजार कर रही है अपने प्रेमी का, कि कभी न कभी वो उससे मिलने जरूर आएगा, उसका इंतिजार करते हुए अपनी जिन्दगी बिता रही है, आज से एक साल पहले भगवत गीता पर हाथ रख कर कसम खाती हूँ, सब कुछ सच कहूंगी, जूट नहीं कहूंगी आपका नाम सरस्वती, जैराम सरस्वती देखे सरस्वती जी, कुछ साल पहले आपके उपर हत्या का इलजाम साबित हो चुका है हाई कोट में आपने अपील किया हुआ है, इसलिए ये विचार हो रहा है सरस्वती जी, आप पर कतल का इलजाम सारे सबूत के साबित हो चुका है और लेड़ी आप सजा भी काट रही है लेकिन अभी भी आपने रोहित की हत्या नहीं की ये कह रही है जी हाँ उस दिन रोहित और मुझ्रिम सरस्वती के बीच हुए जगड़े में सरस्वती चोट खाकर बेहोस हो चुकी थी उसके बाद किसी और ने उसका मर्डर किया पोस्ट मार्टन रिपोर्ट के हिसाब से रोहित के गतल में इस्तिमाल की हुई लोहे की राड़ पर फिंगर प्रिंट्स को गोर करके देखोगे तो किसी दूसरे के भी फिंगर प्रिंट्स हुआ मुझूद है जिस फ्लेट में मडर हुआ जब पुलिस अंदर आई वहाँ सिर्फ एक सर्श्वती जी ही मुझूद थी इसलिए केस चलने के दोरान इनकी तरफ से कोई दमदार डिफेंस नहीं हुआ इसलिए इनका केस कमजोर हो गया और इनको सजा मिल गई रोहिर्द के पिता राम मोहन सिंग जी सोसाइटी में बड़े आदमी होने की वज़े से और सबूतों की अच्छी तरह चानविन करना छोड़ कर मेरे क्लाइंट को सजा देना कैसा इंसाब है इस केस में मेरी क्लाइंट सर्श्वती ने ये कतल नहीं किया कहने के लिए मेरे पास कुछ दमदार सबूत हैं उन्हें अदालत में पेश करने के लिए मुझे कुछ समझ चाहिए मैं अदालत से इजाज़त चाहता हूँ डिफेंस लायर के गवा सबूतों को पेश करने की मनजूरी देते हुए इस केस को इस महीने की अठ्ठा तारी को वाइदा किया जाता है अरे भाई बबलू अपने करियर की शुरुवात करने के लिए तुम्हें यही केस मिला था क्या इतना कमजूर केस मैंने अपने करियर में कभी नहीं देखा इस केस को हार जाओगे तो तुम्हारे केरियर क्या क्या होगा कभी सोचा तुम ने? मैं ये केस जीत कर दिखाऊंगा सर इस केस को जीतने के लिए सबूत है तुम्हारे पास उससे भी बढ़कर आत्म विस्वास है सर अके, वेल, आल दे बेस्ट एक्स्क्यूस मी थैंक्स मैं आपसे एक सवाल पूच सकती हूँ? पूचिए मेरे मताबिक इस दुनिया में मेरा कोई फिरिष्टदार नहीं है असल में आप कौन है मुझे नहीं पता ऐसे में आपने अप आकर मेरा केस क्यो टेक अप किया? मुझे लगा आपके साथ नाइंसाफी हुई है इसलिए केस मेंने टेक अप किया है वैसे सब कुछ इतना आसान रहेगा तो केस लेंड़ने मजा के आएगा हमें केस जितकर रहेंगे मैं फिरिष्ट भी नहीं दे पाऊंगी केस जितकर आपका रहा होना ही मेरी फिस है ठीक है आप कौन है मैं जान सकती हूँ समय आने पर मैं खुद बता दूँगा मैं परिष्ट भी घर के आप कि अगा आरे यार वो लड़की देख यार क्या मस्त आइटएम है आरे देख आरे हार कि यह दो के दो दो अच्वारा रहा हूँ कि भी टुट एंग कि खला मुट्स वे खूंग कि खला मुट्स दो My dear boys and girls यहां विद्ध्यार्थी और विद्ध्यार्थिनी क्या बाते कर रहे हैं बताईए माडम वो दोनों वो दोनों ए बखवास बंद करके बैठ जाओ वो दोनों लवर्ज है लेकिन एक दूसरे से प्यार का इजहार नहीं कर पा रहे हैं यह कौनसी भाशा में बात कर रहे हो बिल्कुल समझ में नहीं आया बैठ जाओ वो दोनों लवर्स हैं, लव के बारें बात करें मेडम मूँ बंद करके बैठो वो दोनों क्लासमेट्स हैं, पढ़ाई के बारें में बात ही कर रहे हैं अरे, तुम तो दिन में भी सपने देखते हो तुम्हें तो पनिश्मेंट मिलनी चाहिए जाओ, वहाँ जाकर खड़े हो जाओ स्टूटेंट्स, तुम सभी मिलकर असे धपड मारो हाले हाले खिश्क पे रूबा हो, छटी छटी उम्प्रव नादा हो खड़ा खड़ा लगता है काटुन हो, सकले के पिछ पिछ जाए हो क्यारे ये खर्वैंटा, खड़ने की उल्च में, उसके इस प्यार से अच्चा नहीं लड़ के वो हाले हाले खिश्क पे रूबा हो, छटी छटी उम्प्रव नादा हो खड़ा खड़ा लगता है काटुन हो, सकले के पिछ पिछ जाए हो क्या खड़ाए है किसवा कॉफी भी भी पिए हो और अधि चकल को लगा रह है ये लो, कॉफी भी पिलो क्या मैं, कॉफी भी भी देखो कॉफी मांकर है ते सुन्दलक्षपी की बेटी ने शौपिंग पर बलाया अरे छोटू कहा है अरे ऐसे ही बाहर आ गया कोई पढ़ाई भी तेरा ध्यान नहीं है बस देदर घूता रहता है बस ऐसे अरे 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 बाफने कहा है वो ऐसे कह दिया भाईया पापा की हालत नहीं देख सका अरे यूए मुद्विव भी पर एक हम दो यहाना नहीं था झाल आए विजभता इंट मारू बड़ी मस्ता ही है तो या नहीं ते आथ या या नहीं या अर उडिस अ घूम के या या ओप्स। ऑब या अ अ आल गोल अ ल्ड़ि़े अरे बापरे बड़ी खुबसूरत है ये तो अरे इसकी शकाल देखकर कौन लड़की से ब्यार करेंगे पास रही का जिन में गल्फ्रेंड को लाकर तुझ से मिलाओंगा तो फिर बेट लगाकर दिखाओ तेरी साइकल मेरी साइकल बेट लड़की से दोस्ति करके चिंटु को मेरी गल्फ्रेंड से मिलाकर चिंटु की साइकल जितूगा अरे बबलू क्या करेंगे बापरे क्यों रे कालू फ्र सब्सक्राइब कर दिमाग बच्चों ने जीना हराम कर दिया है तुम यहां क्या कर रहे हो तुम्हें लिफ्ट के पास क्या काम चुप के हो बताओ पास को दो कि अग्या कि अग्या कर दो कि अग्या करती से रहने वाला मैं कितना घुसे वाला बन गया हूँ मैं बत्रमीज बच्चे जीना हराम कर दिया है मैटम आपका फ्लावर थेंक यू तेरी तो जिस लड़की को मैं पठा रहा हूं उसी को फूल दे रहा है तू रुख, स्कूल में देखता हूं तुझे बॉर्णि मैडम हेलो मिस्टर अभी जो लड़की अंदर गई है ना वापस कित्ने होज़े भार आएगी? साम को पांच बले बच्चो मनुष्य के शरीर में दो तरह की कीटाणू होते हैं एक लाल रक्तकण और एक श्वेत रक्तकण हम जो भी खाते हैं उससे हमारे शरीर रक्त बनता है हमारे श्रीर लाल रक्तकन होते हैं. वो हमारी रोग प्रतिकारक शक्ती को बढ़ाते हैं। और श्वेत रक्तकन, बढ़णे से हमारे शरीर में बहुत सारे रोग बढ़ जाते हैं। इसके अलावा, प्रोटीन, कार्बो हाईडरेट, विटामिन्स हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा अवश्यक हैं इनकी कमी होने से हम बीमार हो जाते हैं ए रुको, अभी क्यात पूरी नहीं हुई है कहा जा रहे हो तुम गरल फ्रेंट से मिलने अरे लड़की को पटाने को का तो होस्पिटर क्यों आ गए अरे छोटू असल में ऐसा होगा सोचा नहीं था ये तो जल्दी में गल्ती हो गई अगर अगर ओ माई गॉड तुम्हारा भी बी इतना कम जादा क्यों हो रहा है माँ क्या हो गया बेटा इतने जोर से क्यों चिला है सिस्टर मेरे बेटी चाहरा की तभी तवेट अप तो ठीक है ना आपको अपने बेटे की हेलफ कंडिशन नहीं मेंडल कंडिशन को चेक कराने की जरूरत है ए बेहन तुम्हारा बेटा समय से पहले ही जबआन हो रहा आ क्या किया तूने नर्स कितना सुना कर गई मैं पसंद नहीं ता अगर मैंने संगीता से शादी कर ली होती तो कम से कम ये नानाइक बच्चे पैता नहीं पैता होते शादी क्या होता तो अच्छा होता ना अरे तुम्हारी शादी हो जाती तो ही ठीकता कम से कम मुझे छुटकारा तो मिल जाता मेरी संगीता के साथ नहीं भागती तुम काली हो तुम क्तार्ण हो तुम कंदी हो समझी रहां करो तुम करो ए सारू, आज मेरे फ्रेंड की पार्टी है, तुनों को इन्वाइट किया है, तुम्हें लेकर आऊँगा कहकर प्रामिस भी किया है, तुम्हें देखा है उसने, नाइस सेलेक्शन के एकर कॉंप्लिमेंड भी दिया है उसने, ए, कमाउन यार, यह सब कुछ मुशे पसंद नह इसे पार्टी में चले जाएंगे, इसी ड्रेस में आने को कहोगे, इस ड्रेस में, नो, नो, मस्त मोड़न सा, क्लास सा रखना चाहिए, मेरे फादर के साथ बात करते समय, बहुत डिसेंसी से बहुत समार कर बात करनी होगी, do you understand? दूसरों की खातिर, उनकी तरह रहना, बेटो, तुम मेरे बेटे की फ्रेंड सरस्वती हो ना? जी हाँ, अंकल. मेरा बेटा हर वक्त तुम्हारा ही नाम लेता रहता है, क्या काम करती हो? एक सौफ्ट्वर कमपनी में इंजिनर का काम करती हो, अंकल, यही एक फ्लैट लेके रह रही हो. ओ, फिर तुम्हारे माता नहीं, अंकल, बश्पन में ही वो चल बसे. ओ, आइम सॉरी, मतलब तुम यहाँ अकेले ही रहती हो? जी हाँ, अंकल, बश्पन से ही अकेले रहना आदत से हो गई है. गोड, वाइड़न्ट यू कीप इट अप, उस आदत को कंटीनू करोगी तो अच्छा रहेगा, बीना मत देखो, मेरी बात को तुम समझ नहीं रही हो, तुम इतनी छोटी बच्ची नहीं हो, मेरा बेटा जवानी में है, तुम तो अकेले ही रहती हो, तुम्हारे जैसी लड़की मिल जाए, तो ट्रैक्टर होना सहज बात है, तुम अकेले ही नहीं, इस शहर में रहने वाली सारी लड़कियों के लिए, यह आम बात है, मेरा बेटा कितने नंबर का फ्रेंड है, और तुम कितने अबर्शन करा चुकी हो, वाट, माबाप नहीं होने के वज़े से, मैं अकेली रहती हूँ, इसलिए मुझे ठीक से समझ नहीं सक्या, आप कहना क्या चाहते हैं, मैं समझ रही हूँ, सब लगों के रहते हुए भी, आपकी बेटी, मिनिस्टर के बेटे के साथ घूम कर, तो बार अबर्शन करवा चुकी है, तीसरी बार जाके शादी की, ऐसा मैंने कुछ भी नहीं किया है, बड़े पैसे वाले होने से बड़े नहीं हो जाते, तमीज से बात करना सीख मेरे डड़ी से ऐसे बात करोगी क्या, थोड़ा भी कॉमन संस है क्या तुम मैं, सॉरी रोहित, सरू, यह लो, मीटर से ज़्यादा ले रहा हो, साइकिल लाकर अंदा रखो, सुनो जी, चाबी आपके पास ही है न, क्योंगे बबलू, लड़की पठी क्या, वैसे लड़की इतना आसा, नहीं बच्चु, लड़की को पठाऊंगा, कहका गड़े में क्यों गिर गई यार, एनीवे, कॉंग्राचुलेशन्स यार, आखेर तुम, लाइन पर आई गए, लाइन पर आया नहीं यार, लाइन से आउट हो गया, वहाँ गिर के फिर से आ रहा है, ए देख लेना, तेरे होस उड़ादेने वाली गिर्लफ्रेंड को लाकर तुझ से मिलाऊंगा, और तेरी साइकल जीतूँगा, हाई, इने में तो बढ़ा देख लेडा, ए सरू, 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 प्लीज, आप मुझे जाना है, कल स्कुल में मिलते हैं, सरू, क्यों इतना गुसा कर रही कर लेना, मेरे बारे में क्या बताया तुनने, अकेली रह रही है, हाँ, इस्तेमाल करके भोल जाऊंगा कहा था, है न, मेरी वास, सरू, सरू, रोहित, तेरे डैडी जैसो के पास रहना, मेरे जैसे लड़की के लिए बहुत मुश्किल है, मेरे डैडी से तुम्हें क्या, त अंजाने में एक गलती हो गई अब मैं जान बूज कर भविश्य में हर दिन नरक नहीं सह सकती तेरे डैडी के बारे में तु पता चल गया अब तुम क्या चाहते हो ये भी बता दो पैसे वाले हो तो क्या अच्छे लोग होंगे सोचा था ऐसे चीप बिहेवियर करेंगे मैंने कभी सोचा भी नहीं था मौट इंडरेस पहनने वाली पॉश रहने वाली लड़किया खराब होती है ये सोच है तुम्हारे डैडी की तुम्हारे साथ मिलकर मैं सिंदकी नहीं बिता सकती प्लीज रोहित चले जाओ एक बार सोचा सरू कैसे जीऊगी अकेली शादी किये बिना अकेली नहीं जी सकती इसलिए शादी कर रहे हो लेकिन सच्छे दिल से प्यार नहीं करते इतने दिन कैसे जी रही थी आज के बाद भी वैसे ही जीऊँगी तुम्हारे इंटेंशन अगर पहले पता चल जाते तो कभी का कट कर देती जस्ट गेट आउट फ्रॉम ये आई से जस्ट गेट आउट फ्रॉम ये ओके सरूर तुम बहुत रिश्टर वो मैं बाद मिलता हूँ कौन हो तुम मेरा नाम बबलू है सामने वाली विंग में रता हूँ क्या करते हो साइकल चलाता रहता हूँ पसंद आई लड़की को आई लव यू कहता हूँ आई लव यू कहते रहते हो इडियट आई लव यू मान भी लो ओ जानम जान हो तुम मेरी जानम दिले की मेरी सुने लो दिल पर मुझे जुने लो मान भी लो ओ जानम जान हो तुम मेरी जानम दिल की कोई उमर नहीं है द्यान पे कोई जोर नहीं है पढ़नी है बस अब वो प्यार की किताबे बाखी पेकार है सारी किताबे आशिक में तेना दीपाना तेना इश्क में तुम भी मेरे दुबजा मान भी लो ओ जानम जान हो तुम मेरी जानम इश्क में तुम भी दिली को लाका लो मुझी को अपना प्रेमी बनालो काना तुम भी लव का खालो जोशे जवानी का मजा उठालो मान भी लो ओ जानम जान हो तुम मेरी जानम दिल की मेरी सुन लो दिल बर मुझे ही चुन लो मान भी लो जानम जान हो तुम मेरी जानम ओके बाई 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 या एक घंटे के लिए बाईक देना नहीं दे सकता रे काम है तुमारा तरीका क्या है समझ में नहीं आता सबको देते हो मुझे नहीं देते मैं एक लड़की को पटा रहा हूँ साइकल पर जाओंगा तो पटेगी नहीं इसलिए बाईक चाहिए क्या रहे तेरा थोबडा देखा है तेरे थोबले के लिए एक लड़की चाहिए तेरे लाइन मारने के लिए मेरी बाईक चाहिए क्या च्छा, जमाना कितना खराब हो गया है सिंगल पैक बोड़ी वाले सब सिक्स पैक बोड़ी वाले हो रहे हैं मेहनत करके एट पैक बोड़ी बनाए हो यार किसके लिए? मुझे कोई पठी नहीं रही है और तू चला है पठाने के लिए वेटिंग रहे? 28 ये भगया से पहाई के समय सोते रहते हो खाने के समय भी सोते रहते हो कुम्बकरण की ओलाद रुक फिर वापस क्यों आ गया? इसे टिफी नहीं दिया क्या? अरे ये खा के गया है फिर वापस क्यों आ गया? मेरी चड़ी समझकर आपकी चड़ी पहनली बदलने आया हूँ मैंने तेरा अंडर्वियर पहना है अरे इसे दस अंडर्वेर दिलवा दोना? जितना दिलवाया था? वो सब फार करके सामने के फ्लैट में फेकता रहता है ये कितना दिलवाऊंगा इसको मैं कितना दिलवाऊंगा इसलिए तो सामने वाले फ्लैट की औरत हमेशे आपको देखकर हस्ती रहती है उसे कोई काम नहीं है कौन अंडर्वियर पहना है कौन लह्या पहना यही देखना उसका काम है तुम क्यों खड़े हो पढ़ाई पे ध्यार नहीं रहता है तुम्हारा जाकर पहले अंडर्वियर बदलो जाओ चोरी छुपे देखना छोड़कर खाओ एक लाफा दूंगा तुम डाल रही हूं ना क्यों बबलू बाबू आज जाड़ी ऑफिस नहीं जा रहे क्या नाई क्या खटा रास कोटर है इस भी स्टीरा चाल चलन बहुत बिगड़ गया है तुम उस सामने के फ्लैट में क्या कर रहे हैं सब कुछ देख रही हूं मैं हां हां मैं भी देख रहा हूं ना बेचारा ते अरे मेरे बाप तेरे पैर पड़ती हूं यह बात किसी को मत बताना ठीक है ठीक है लेकिन पैट्रोल है क्या खासलेट है ठीक है वो ही देदो कालिया खासलेट ले आओ सब कुछ मुझे करना है सब कुछ मुझे करना पड़ता है सभी लोग मिलकर मेरी जान ले रहे हो मेरे स्कूटर कैसे बतल गया अरे विश्लक्षमी अरे सुनो विश्लक्षमी अरे आ रही हूं ये लो सेल भूल गये अरे मोबाइल की बात चछड़ो यहां से मेरा कोई स्कूटर चुरा ले गया है भाई क्या करूँ मैं अरे अरे हमारी शादी पर दी है ये मेरे भाईयों ने अभी तक भूली नहीं इस बात को तुम कैसे भूल सकते हो इस फाल तुम बाई के खाती नहीं आपने सुहागराथ एक मेने माद बनाई थी एक काम करो सारी सुसैटी को बुला लेता हूं उनके सामने बता देना है ये सब अरे अब बस भी करोगी तुम सुहागराथ एक मेना देरी से हुई कैसे हुई मेम साब ऐसे नहीं तुम्हें कुर्सी पे बिठा कर आराम से बताएगी सब कुछ ये तुम्हें वो देन मुझे अच्छे तरह से याद है सुहागराथ के रूम में सर में फूल लगा कर मैं बैठी थी हाथ में दूद का ग्लास लेकर मैं इनका इंतजार कर रही थी और इंतजार करते हुए करते हुए अरे अब फ्लाइश बैक छोड़ो हकीकत में वापस आओ और पहले देखो कि स्कूटर कौन उठाकर ले गया इसकूटर क्या वह तो आपका बबलू लेकर गया है क्या है अग्या नाम क्या है मेरा नाम मास्टर दिनानात है सभी मुझे प्यार से बबलू कहते हैं यह क्या है अच्छफी बूप ड्राइविंग लैसंस के बिना सड़क पर तुम शा situations से घूम रहे हो हां असल में तुम करते क्या हुआ ड्रेस दिगाई नहीं दे रही है क्या फिर आप ड्रेफिक पुलिस कैसे बन गए है बेकार की बाते छोड़ो और जल्दी से मेरे सवाल का जावब दो कुछ भी नहीं, साइकल चला रहा था वो तूटकर दो तुगडे हो गई अब पापा की स्कूटर मिल गई है इसको चलाते हुए अगर कोई लड़की मिली तो गल्फ्रेंड बनावगा लड़की? गल्फ्रेंड? तुम्हे, तुम्हे साले, इतना सा है और तुम्हें गल्फ्रेंड चाहिए तेरी उम्री कितनी है बहुत उड़ रहा है तु बच्चू ये क्या है? गुलाब का फूल है सर गुलाबी फूल और तुम्हेरे पास? ए, लगता है तु बहुत चालू लड़का है चेव में कितना है? चाल निकाल जल्दी जितना चाहिए उतना ले लीजिए अभी सारे पैसों से घ사ические डलवा चुका हूँ घ ASMR भरवाया है? ये क्या है? कच्चन की खूडे की तरह तुने चिलर जमा करके रखे है हां? सर, मेरे प्रदादा ने मेरे दादा को दिया था मेरे दादा ने मेरे पापा को दिया मेरे पापा ने मुझे दिया है ये रख लीजे सर फिर मिलेंगे बाई अरे अगली बार तुम उच्ट नहीं बचेगा बेटा अब ये अब ये अब ये तको लड़की क्यों नहीं रही टाइम तो हो गया है क्या हुआ बंसर हुआ मैडम ओफ आ गई मिल गई और कितना टाइम लगेगा क्या करूं अरे ये क्या हुआ ये सब तुने किया ना मुझे पता था लड़के तुम जरूर कुछ ऐसा करोगे मुझे पहले से तुम पर शक्ता तुम्हें मैं सर सर आपसे बिल्कुल सच कहुआ मैंने एक लड़की को देखा है उस लड़की को स्कूटर को बिठाना है इसलिए के लिए रोड पे डाल दी कैसा लगा मेरा आइडिया सर आपको पसंद आया ना ए तेरी जात का बैदा मारू इतने लोगों का समय बरबाद किया रूपर से उससे पूछें कि आड़क कैसा लगा सर इसक्यूज मी ये स्कूटर आप मैंसे किसका है इनका नी खुड़ा मुझे ओफिस तक ड्रॉप कर दोगे क्या सर सर ऐसा कभी-कभी चांच मिलता है मैडम को उनके ओफिस त्रोप करके आता हूँ बाकी बादे हम बाद में करेंगे आईए आप आईए वो ऐसे चिलाते रहते हैं एको देखो कैसे जूमे है दवरे के जैसे गूमे है उम्रे तो इत्र की छोड़ी है कहाने इसकी काटे नीधी है दिल से दिल जए हो गए पिल काटू रोखे से दुखे लग रहा है तुम्हारे शकल भी अच्छी लग रही है कोई हेल्प चाहिए दर कॉल करना 9912496224 तुम्हारे सामने ही रहता हूँ ठीक है शिह ओफिस का टाइम खतम हो रहा है पता नहीं कब आएगा वो टेंशन मतलो हां डर्टी फैलो पता ने किस मुहरत में पैदा किया था उसे तुझे क्या सुना रहे हो मेरे लाग समझाने के बाद भी आपके बापने हमारी सुहागरा अत्बन कर दी थी अपकी वज़े से बिगड़ा है हाँ बिगड़ा है मैंने कब बिगड़ा है हमेशा जगड़ा करते रहते हो जब भी देखो ऑने प्लेटी बिल्कुल गलत किसी और को पापा करकर मत बुलाओ किसके बेटे हो तुम, बोलो, मम्मी, यह तो अपनी बबलु जैसी आवास है, क्या हो गया तुझे बेटा, यह देखो, इस खटारा सुआ सब कुछ, एक तो बिना बताए, स्कूटर ले गए, उपर से लात मार रहे हैं तुम इसे, तुझे छोड़ूँगा नहीं मैं, कैसे जाओंगा ओफिस मैं, इसकी शकल देखो, क्या हालत बना रखी है, अभी कली 10 हजार रूपे होस्पिरल में खर्च किया है, अभी स्कूटर बनवाल लेकिने 10 हजार रूपे, और कहां से लाओं मैं, मुझे क्यों नाट रहे हो, मुझे ओफिस जाना है, कैसे जाओंगा इसके लिए इतना सोचते क्यों, आटो में जाओंगे इतर पहुंच जाओंगे, ना, क्या बोला, का माल तो नहीं है, मेरे माई के के का माल है, बेरी गुड़ मॉम, ऐसे ड्रा कर रखो, तुभारा सस्पोर्ट पाकर वो अपनी मन्मानी कर रहा है, जाकर उसने पूछो की स् अरे हम साउथ इंडियन ब्रामन है और तु लड़की की बात करता है अरे तुझे चपल से मारूगा बदमास कहीं का बारा बारा ये क्या डैड अपनी शारदा अंटी की लड़की की कितनी उमर थी 14 साल ही ना 14 साल की उमर में अपने बॉइफ्रेंड के साथ बात कर गई थी न ए तु पहले अंदर से बाहर निकल बाहरा तुझे बताता हूँ कि प्यार क्या होता है समझा तू डैड आप ज्यादा बोल रहे हो सरोज अंटी के बारे में मम्मी को बता दूँ क्या क्या रे बबलू बाइक में बैठके घुमा रहा है साइकल से बाइक तक हाँ इसमें इतना दम नहीं यार बाइक में घुमाने से गल्फ्रेंड बन जाती है क्या अब मैं उसी लड़की को गल्फ्रेंड बना कर तुम सब से मिल वाँगा उसे देखकर आंसु बाले ना स्टाइल मत मार कहीं तुम मार खाके ना जाए तुम लोग कुछ कमिंटमेंट है क्या तुम लोग को कुछ नहीं आता जाओ यहां से घर में क्या एंजॉयमेंट मिलेगी सर हर दिन तो एक ही चीज मिलता है अगर वो पब में जाएंगे तो अच्छा एंजॉय कर सकते हैं अच्छा अच्छा पति पुराना हो गया ऐसा हर लड़कियां सोचती रहती हैं यस सर यो और यहां से जाकर ऊफिस में काम करना सोना नहीं इनकी सेलेरी ज्यादा हो गई है कम करना होगा बेचारे इनके पती इनके साथ कैसे जीवन बिता रहे हैं पता नहीं वो और फैल वस अब जाओ, सरू आएगी तुम मिलने को कहना ओके सर बॉस हमेशा सरू सरू केकर याद करते हैं सरू के लवा हम नहीं चलेंगे क्या ये सरू, बॉस ने तुझे याद किया याद लगता है कोई काम है अर्जेंटी जा के उससे मिल ले, ओके या बाई गूड मॉर्निंग सर गूड मॉर्निंग, बैठो तैंक यू सरू, तुम्हारे जैसी टेलेंटेड लड़की की ही मुझे जरूरत है एक्चुली मुझे मुझे मुंबई में एक, चेन्नाई में एक और महा बलेश्वर में दो बंगलोज हैं कहीं भी कोई भी नहीं रहता ये सारी बाते मैं तुम्हें क्यूं बता रहा हूं, पता है मेरी प्रोपटी को बचाने वाली लड़की तुम्हीं अकेली होए इससी लिए हाँ सरू, आज तुम्हें मैं इस कंपनी में इन्चार्ज का प्रोमोशन दे रहा हूँ शाम को डिनर पर आ रहा हूँ क्या खिलाओगे मुझे वो, मुझे खाना बनाना नहीं आता सर हाँ तो मैं ही लेकर आओं क्या मेरी पत्नी मुझदे ही बनवाती थी आपकी खातिर मैं कुछ न कुछ तो करूँगी मुझे बिर्यानी बनाना बहुत अच्छी तरह आता है हाँ, ओके, ओके, ठीक है सर सरू, उसमें ताजा लहसून, ताजा निम्बू होना चाहिए ये भूलना नहीं ठीक है सर तुम लोग यहां क्या कर रही हो गो टू यूर प्लेसेज और डू यूर वर्क, डॉंट वेस टाइम हलो, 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 अरे, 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 कुछ ती दलने के लिए एखाडे में जा रहा है क्या अरे, जा का ठीक से कपने बन करा, जा, जा जल दी क्या, आपकी चडडी, छी, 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 सुनो जी, हमेशा अपने लिए खरीद कर ला, तो कभी इसके लिए खरीद कर लाए हो क्या टाप अरे कितने खरीद के दिलाची को और पूठो इसे तुम अरे तुमने मेरे सेल फोन पर एइसा रिम्टोन के लोगाया वां के पिली एक दो अरे आने देडि देदो लाट्या का अई ने अ सबस्तिया कोट्फूर में बैठ कर काली होकर आई नब ओ आप हैं बोलो अभी तुम कहां पर हो मैं लंगोट पहन कर बातरूम में ना रहा हूँ लंगोट क्या है ये गाओं का पहना हुआ है अब शहर का पहन कर आता हूँ जल्दी आना शौपिंग करने चलते हैं आओगे न मैं शहर में नहीं हूँ ओ येस आता हूँ मैं दिखाता हूँ कुछ भी करके सरू को इंप्रेस करना होगा चर्च गेट, एलिफिंटा, जूचो पाटी, भूद की परतिमा सब कुछ दिखाना होगा सरू, वेलकम बबलू, कैसे जाएंगे? आटो में चलें क्या? ची, आटो में क्यों जाएंगे? तुम्हारी खातिर मैंने नई बाइक खरी दी है इतना पैसा कहा से आया? एक्चुली ऐसा हुआ कि तुम कुछ भी कहते रहते हो इतना टाइम नहीं है तेरी बाइक कहा है? तुम से एक बात कहूँ ध्यान से सुनना कहो? ऐसे जाएंगे तो देखने वाले कुछ अलगी समझेंगे सरू फिर क्या करूँ? मेरी एक बात मानोगी? दोनों तरफ पैर करके बैठ जाओ, आराम से जाएंगे ओके स्लक जाँ? मुझी लुए लका दुए अब भी ताबू तूरे बदोन जाँए प्रने लेरररररररररररररररररर। सुरू, आओ बबलू, तुम जाओ, मैं थोड़ी दिर बाद में आता हूँ, क्यों बस, लाव का प्रोबलम है गया, अरे यार मेरी लब की बात छोड़, तेरी लबर को गुमाने के लिए मेरी बाइक मिली थी गया, मेरी लबर ने मुझे फोन करके बहुत सुनाया यार, तुम भी यार उल्टा सिदा काम करता है, सुरू, सुरू, बबलू, जस में थी यार मैं भी आती हूँ, ह शुरू, बप्सुरू, बबला मैंनू कैसा लग रहा है ड्रेस कैसा लग रहा है ड्रेस वाव ब्यूटीफुल ऐसे क्या देख रहे हो कुछ नी कुछ नी लड़की को इसी तरह ट्रीट करना चाहिए सच है न किस ने कहा मेरे दोस्त ने कहा था तो नीचे क्या बाते हो रहे थी अरे वो तो एकदम पगला है अपनी लवर को घुमाने के लिए मेरी बाइक मांग रहा है मेरी फ्रेंड के लावा मेरी बाइक पर किसी को नहीं बढ़ाऊंगा बोल दिया है मेरे पैर पकड़ रहा था यू सो नॉटी तेरे यहां रहने तक तुससे खेलते हुए खुशीर से हूँ ऐसा लगता है बब्रू सरू मुझे भूक लगी है अरे बताना था ना मैं दर्वाजा खोल कर आता हूँ तुम बैठो अरे गलास फूट गया क्या कर रहे हो बब्लू कुशनी कुशनी ओके बब्लू एक बार तेरा हाथ दे तू आज से हम दोनू फ्रेंड तुम कभी भी यहां आ सकते हो हाँ ठीक है पुम जरा हम आ आ यहां है ह मुम एक हान नच्ऺ तुम प्र्टव प्रश घफ लिए लिजयमना हमेशा देरी से आता है अनाप्शनाप कहता रहता है एक वाच कहता है दूसरा साइकल कहता है और तीसरा मोटर साइकल कहता है मेरा दिल मेरा धिमाग सब खराब हो गया है ए कहा गया थे हब तक तुगा बता अरे हिलटा डूलता नहीं है क्या क्या हो गया यसे अरे अरे देखें इसको ये सब तुभारी वज़रा है सिर्थ तुभारी वज़र मैंने क्या किया जी हरकते कर रहा है हवा में उड़ने लगाई है देखो इसको ये उड़ रहा है तो मैं क्या करूँ हाँ धर में पैसे कहीं रखता हूँ चोरी हो जाते हैं चुरा करने जाते हैं अभी बताओ ATM से कितने पैसे निकाले तुम ने अरे चुपके बैठा है अरे मेरे पैसे क्या फेल पर रुखते हैं आम समझता है उन्हें सारा पैसा ATM से निकाल कर आश करते हो अरे माट अलोंगा तुझे जान से माट अलोंगा तुम्हें अभी चप्पल से मारूगा समझा अरे ये क्या मजाग कर रहा है अरे इतनी सी उमर में लड़की को लाइन मारता है सबी लोग कंप्लेन करते हैं जिना हराम करती है इसने अरे अरे क्या हो गया है तुम्हें, मेरा दिमाग क्यों खराब कर रहा है, कितनी बार कहना पड़ेगा, बेशरम हो गया है, नलाइक हो गया है, अरे ये क्या हो रहा है, अरे पागल हो गया है, अरे क्या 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 हो गया है, अर कर रहा था रिकार्ड तोर डांस किया है इसके साथ मेरे साथ सुनकर मुझे शर्म आ रही है ओ गड़ अब क्या होगा टीवी का लाइफ शो चल रहा था क्या बहुत अच्छा बेटा बहुत अच्छा एट कर रहे हो अभी तक मुझे उल्टा सिदा नचवा रहे थे और उपर स आओ अज यह फैसला होकर रहे है नहीं नहीं डेडी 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 रूप गणपती जी बरसों से आपकी पूजा कर रहा हूँ मेरा चेहरा देकर आपको बोरियत होती होगी ना आप मेरी सरस्वती नाम की लड़की से पैचान हुई है बहुत अच्छी है वो उसके स साथ जब तक रहता हूँ बहुत खुशी मिलती है प्यार में जीत हाशिल करनी है तो उसे मेरी गल्फ्रेंट बनना होगा उस लड़की को मनाने की जिमेंदारी आपको उठानी पड़ेगी सुआमी तू बक्वास बंद करो और जाओ यहां से थेंक्यू गनेजी हलो हलो कुनाल गांजावला नहीं बबलू ऐसे बनाना अच्छा नहीं लगता क्या तुम कैसे भी बलाओ अच्छा लगेगा अभी क्या कर रहे हो एक मस्त लड़की के साथ खेल रहा हूं ठीक है मेरे घर पे रहोगे बहुर हो रही हूं इतनी रात को वो भी तुमारे पास वो मेरा आना ठीक होगा क्या वैसे भी तुम अके लिए रहती हो ना बहुत ओवर स्मार्ट बन रहे हो फटा फटा आओ अभी आ रहा हूं आज सब कुस बता दूँगा आज लगता है बात बन जाएगी चल्दी कर बबलू चल्दी कर आओ बबलू बैट हो बबलू कल तुमने कोई हीरन की बच्ची मुर्गी की बच्ची कहकर किसी लेडी के बारे में बात कर रहे थे बुक्स बहुत बढ़ते हो गया हाँ हमेशा अच्छा अपनी पड़ी हुई दो बुक्स के नाम बताओ तो डेवनर प्ले वुआ है ए बिगड गए हो तुम ठीक है कौन सा खेल खेलते हो कुछ भी नहीं खेलता देखता हूँ वो भी टैनिस वो किसलिए टैनिस लड़कियां खेलती है ना सरीना सानिया मिरजा शेराफ हो और बहुत से नाम है उन सब के साथ लवका खेल खेलना है लेकिन कैसे खेलूँ लवका जोन खेल क्या है बच्वब में पत्ी-पत् नीका खेल खेलते है ना वही मतलब है तेरे तो सब बड़े-बड़े टेस्ट है ठीक है तुम्हें फेलमें कौन सी पसंद है फिलमें वह पसंद है लेकिन उसमनी काम करने माले हीरो पसंद नहीं है वो किसलिए वह सब 一 मेरीलायर बनना, डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना, यह सब बनना चाहते हैं। तुम्हे ऐसा कुछ नहीं बनना क्या? बनूगा तो अच्छा लाइर, या तो अच्छा लावर बनना चाहता हूं। जैसे कि फिल्मों में प्यार करता है शारू, कल क्या होगा किसी को पता नहीं, इसलिए हमेशा हिंज वाई करता है रहता हूँ, लाइट के लिगे, कोई आया है मैं देखता हूँ, कौन हो तुम, दिमाग खराब है क्या, इतनी रात को क्यों आयो, क्या देख रहे हो, शरू कहा है, आप शरू के बोस हैं, हाँ तो, शरू, आपके बोस आये हैं, हाँ, अंदर लेके आजो, आये, मेरे आते ही लाइट चली गई है, बहुत बकवास कर रहा था, कौन है ये, इसका नाम बबलू है, सामने के अपार्टमेंट में रहता है ये काम क्या करता है? लाओ करता हूँ वेरी गुड अभी से ट्रेक पर आ गया हो लगे रहो बैठी से सिली बॉइ ये बहुत भिगडा हुआ लगता है सौरी सरू, देर हो गई तुम्हारे लिए मैं केक लेकर आया हूँ आज वेलेंटाइन डे है ना इसे लिए स्पेशल बनवा कर लाया हूँ तैंक यू सर वेलेंटाइन डे? ये बात मैं कैसे भूल गया? पता आउता तो केक लेकर आता था मैं बबलू, ज़रा केंडल लेकर आना तो लाता हूँ क्या सरू? उस बुड़े खुचट की खातिर मुझे बाहर भेज रही हो ठीक है तुम्हारी खातिर जाता हूँ सरू, तुम्हें इससे पहले भी मैं अपने बारे में बताया था पता नहीं क्यों मुझे इस अकेलेपन के जिन्दगी को छोड़ कर किसी को भी अपना जीवन साथी बनाने को दिल करता है देखो सरू, मुझे घुमा फिरा कर बात करना नहीं आता है मेरी शादी होकर 35 साल बीच चुके हैं शादी होने के 5 सालों के बाद ही मेरी पतनी मुझे जुदा हो गई मुझे कमपनी के बिजनेस के अलावा दूसरी किसी चीज में इंट्रेस्ट नहीं है तब से मैंने किसी भी लड़की को आँख उठा कर भी नहीं देखा है लेकिन मेरी कमपनी में जब से तुम आई हो और मैंने तुम्हे देखा है तुम मुझे पसंद आ गई हो तुम्हारे काम करने का तरीका, तुम्हारी बात चीट ये सब मुझे बहुत ही पसंद है तुम्हें पहली बार में तुमसे ही पूछ रहा हूँ मुझे से शादी करोगी क्या? अगर तुम्हें पसंद हो तभी, otherwise, forget it इससे अपने professional relationship का कोई संबंद नहीं है मेरा कोई भी वारिस नहीं है मेरा जो कुछ भी हो तुम्हारा है मेरी इन बातों से अगर तुम्हें तकलीफ हुई है तो मुझे क्षमा करना लेकिन तुम्हारा जो भी जवाब हो मुझे जल्दी बता देना कितनी ज़्याद है सर आपकी? बिजनेस और घर को मिलाकर 20 करोड का होगा तैंक्यू सर किसलिए? आपने अपने दम पर 50 रुपे से लेकर 20 करोड तक कमाए सर, मेरे बारे में मैं किसी को नहीं बताते मुझे कोई ज़रूरत नहीं है लेकिन आपको बता रही हूँ बश्पन से ही मैंने हमेशा देखा है हर एक आदमी औरत को अपनी स्वार्थ के खातेर स्तेमाल करता है बट मुझे बिना स्वार्थ का प्यार चाहिए मुझे पहले बेचने वाला मेरा बाप था सुनो, एमेले चौधरी जी को तुम बहुत ही पसंद आई हो एम मेरी बात सुनकर एक बार मान जाओ ना मुझे प्रोमोशन मिल जाएगा जैनू पांच मिनाट आके बंद कर लो ना काम हो जाएगा जो कहाओ कर नहीं तो मार डालूंगा मेरा प्रोमोशन तो हो जाएगा ना बहुत मेहनत करनी पड़े यार मेरा प्रोमोशन यह लड़की तेरी बेटी है क्या बहुत में काम आएगी अभी से लाइन में लगा कर रखो कुछ दिन के बाद मेरी मां गुजर गए बाप के चंगल से बच कर मैं इस शेहर में आ गए मेरे पश्पन के बाद मैं किसी को नहीं बताती क्योंकि सब ही लोग मुझे बुजी नजर से देखते हैं लेकिन मुझसे दोस्ती करने के लिए कोई नहीं आएगा ऐसे मैं भी अभी लड़का गया है न छोटा बच्चा बबलू उसके साथ मैं कितने फ्रेंडली रहती हूँ पता है आपको उससे कुछ भी नहीं पता मुझे अपने आप पसंद करता है एनिहाव आपकी पसंद को ठुक रहा है इसलिए सौरी सर आपके दिल को दुख पहुचाया तो मुझे माफ कर दीजेगा सौरी सरू तुम्हें मैं समझ नहीं पाया था लेकिन आज मैंने तुम्हारे भीतर एक नई लड़की को देखा है तुम्हारे इंडिविज्वलिटी पर रहा मेरा गौरो और भी बढ़ गया है अब इस मीटिंग के बारे में भूल जाओ हमेशा की तरह मैं तुम्हारा बॉस और तुम मेरी फेवरेट इंपलोई हो बस हैपी वेलंटाइन डे सौरू बबलू तुम भी बबलू तुम एक डेरिंग बॉई ही नहीं हो एक डेंजरस बॉई भी हो हाँ सरू लाइट आगी हाँ सरू अब मैं चलता हूँ बाई बबलू बाई सर बाई वो क्या कह रहाता है सरू भूड़ा खुशट कहीं का उसे अपनी उमर वाली डूणनी चाहिए न तुमसे पूचता है शादी करोगी तुम्हारा बोस था इसली छोड़ दिया कोई दूसरा होता तो तो क्या करता मुझे भी नहीं पता और वैसे भी यह उसकी उमर है शादी करने की च्छ वह और उसकी सूरत इतना बड़ा पेट लेकर शादी रचाएगा इडियट ए बबलू क्यों इतना गुसा होते हो क्या बात है सरू कोई तुमसे ऐसे बात करेगा तो मैं सैनी कर पाऊं बबलू कुछ दिर पहले तुम कुछ कहना चाहते थे ना तुमको फिल तो नहीं होगा ना कहो बबलू फिल नहीं करूंगे कुछ खास नहीं तुमें मेरी गल्फ्रेंड की तरह पिहव करना होगा तुम ऐसा करोगी ना प्लीज किसलिए कल एन्वल डिप फंक्शन है मेरे लेकने में खुबसूरत नहीं हो न इसी लिए ए शिची किसने गहा तुम खुबसूरत नहीं हो गएकर दात निकाल कर चश्मा निकाल देंगे तो हैस्टाइल चेंज कर देंगे तो पिल पल आमीर खान लगने लगोगे आमीर खान शारुक कान सलमान खान और सेफली खान ये मेरे साथ चलोगी हाँ चलूँगी तेरी खाते थेंक्यू शरू फिर मिलेंगे अरे वह साइकल पक्की है अरे जा रहा हूं न बबलू सुनो क्या है मैडम तुभे इक सामे कितने माकसा है पता है आप बताओगी ने तो कैसे पता से लेगा बक्वास बंद करो तुम्हें मिला है एक बड़ा सा जीरो सोचा था वो भी नहीं मिलेगा जीरो के लिए थैंक्स मैडम पढ़ाई में ध्यान दो समझे सेवखूप जल्दी ही शुरू होने वाले एनुल फंक्शन में जो जो पार्टिपेट करने वाला हो वो अपना अपना नाम लिखा दे मैडम मैं अपनी फ्रेंड के साथ शो कर सकता हूं ओके मैडम मैं भी शो करूंगा मैं भी मेरी फ्रेंड के साथ इसार ले सकता हूं इस ओके यू केन पार्टिपेट पार्टिपेट अर्रेंजमेंट बहुत अच्छा है ये चिंटू मेरी गल्फ्रेंड नाम है सरू फिर कभी मुझे शर्त मत लगाना तुम हार जाओगे कल से तुम्हारी साइकल मेरी हुई बबलू का तुमने समझ क्या रखा है चश्मा दांत बाल एड़े की तरह रहता है इससे कौन पटेगी हां देख लिया ना शर्त लगाने का नतीजा दील बड़ा होना चाहिए चला सरू कौन है याद मेरी गल्फ्रेंड है चुपरो सब लोग मुझे बड़े अजीब तरीके से क्यों देख रहे हैं ऐसा नहीं है सरू ये सभी लोग हम दोनों को देखकर ज़र रहे हैं इतनी खुबसूरत लड़की बबलू को कैसे मिली ये सोच रहे हैं घर जाने के बाद नमक स से नजर उतार लेना पूरी नजर उतर जाएगी नहीं तो तुम्हें बुखार हो जाएगा देर स्टुडेंट्स अब आप लोगों के सामने चिंटू अपने फ्रेंड के साथ नातक का प्रदर्शन करेगा राधा जब से तुम्हें देखा है दिल टिक टिक करता है एक घंटे में पचास बत धड़कता है वह कैसे घंटे में बीस बारी दिल धड़कता है ना पापा को देखने के बाद गिंती गड़बढ़ हो गई राधा प्यार तो खुश्बुदार फूल की तरह होता है तेरा फ्रेंट पर नीम का कड़वा पता है थी आठी तो मिल जाओंगा तो पीछा तो चूटेगा तेरा दर्द भी कम हो जाएगा क्या है सब्सक्राइब अपनी फ्रेंड के साथ नाटक का प्रदर्शन करेगा जिन्दगी में कुछ पाना हो तो कुछ खोना पड़ता है सभी को सब कुछ चाहिए कुछ मिलता है कुछ नहीं मिलता जो मिलता है उसी में खुश रहना है ये मेरी फिलास्पी है लाइफ बोले तो रिस्क है प्यार करने में तो और भी ज़्यादा रिस्क है कितना भी रिस्क हो प्यार में जितेंगे तो सब कुछ भूल जाते हैं एक बात है सरू अब तुम मुझे पसंद आ गई तो I love you कह दूँगा What? हाँ मुझे पसंद आ गई तो तुमें ही नहीं किसी को भी कह दूँगा अब तुम मुझे पसंद आ गई तो प्यार कैसे करूँगी प्यार करने के लिए पसंद करना जरूरी नहीं तो मुझे क्या करने को कह रहे हो मुझे शादी करने के लिए शादी और तुम से दिमाग खराब है तेरा हाँ दिमाग खराब है मेरा अपने पेरेंट्स को मनाऊँगा तुम राजी हो तो यह लड़का mental हो गया है हाँ मैं mental हो गया हूँ मैं तुमसे प्यार करने लगा हूँ समझी I love you तुमने यकिन कर लिया ना बताव शरू सभी ने देखा शरू ने यकिन कर लिया हना सरू तुम्हें सच लगा था ना झूँल कियो हो तुम्हें शाच लगा था ना किस तो बोलो थेखा ना कि अपने देगा रूब है तुम्हें तो भब लूब है रुक उप हूत जोड़ा है जो किया अच्छा था अब एक मस्ता डांस कर यार जो किया अच्छा था अच्छा था यार देखे कितना थे तुझे मेरे ये दोने ना इर भी मेरा दिल भरे ना जो किया अच्छा था यार दोने ना था यार यां तुमें सांसों में बस गई है दूझे मेरे ना था यार देखे कितना है तुझे मेरे ये दोने ना इर भी मेरा दिल भरी ना अच्छा था ये देखे कितना था ये दोने ना था ये दोने ना सुन ये ओ मेरे जान तेरा हूं पैं विवान पने दिल तो है ये तुझे को जो का शिकार दोने यार दोने ना सुचोना देखोना दिल भर मैं तेरे वाबो में मेरे तुझे हारे दीखे कितना था ये दोने ना इर भी मेरा दिल भरी ना तुझे कितना थेजारожगा झार printing आप्सनक्य को कितना थीर दुझे बभर मैं कर दोने मेरे ढूंए थालक का उकले सथ 하cents को एक प्णाली अचे के अचे केाँ आप चैनल भी दोना तुछ सो अब तुप्रो को ना भर विदो हमाने ततवी तरवाई नहीं जुबत से कह रहा देखू नजारे ये बेवे को नथा अप उझे अपने देवे मेरी जान तुझ में ही बसीरे देखे कितना भी तुझे मेरे ये दोने ना इर भी मेरा दिल भरी अब अधार बादी जगर है तुझे इर भी दिल आदू डांसिंग में भी और एक्टिंग में भी पास्त आने वाले को विनर प्राइज हेड मास्टर के हाथों से दिया जाएगा दोनों प्राइज मेरे हैं एर कभी शर्ट मत लगाना आव सरू इन से हमें क्या काम आज मैं बहुत खूश हूँ पता है तुमने मेरे साथ आकर मेरी इज़त बढ़ा दी मेरे फ्रेंड्स कहते हैं अरे यार बबलू ए तेरी गल्फ्रेंड तो एकदम बादाम की तरह खूब शूरत दिखती है बादाम क्या है पता नहीं ये देखो बिल्कुल तुमारी तरह है बहुत टेस्टी भी है सच मुच ये तो बहुत टेस्टी है है ना तुम रात को याद आती हूँ तो यही खाता हूँ चबा चबा कर अरे बबलू मैं बादाम जैसे नहीं हूँ यार फिर कैसी हो 36, 24, 36 पता है अरे ये तो मेरे दोस्त का फोन नंबर है ये फोल वो घर का नंबर नहीं है मेरे जैसी खूप सूरत लड़की के मेजरमेंट है हस किसलिए रहो तुम? ऐसे ही अपनी बिल्डिंग में एक आंटी रहती है हम सभी उने सिलेंडर कहते है तुम्हारी तरह आंटी भी 36, 24, 36 कहकर उचलती रहती है तो क्या मैं खूप सूरत नहीं हूँ? आँ, ओके, खूप सूरत तो हो लेकिन मेजरमेंट थोड़ा आलग सा है अरे बब्लू, तुम हमेशा खुशी से, लवली से मजाग करते रहते हो इसलिए तुम मुझे बहुत पसंद हो, मैं भी तुम्हारी तरह ही खुशी से जीनना चाहती हूँ ओके, ओके, तुम्हें खुश रहना है, इतना ही है न, एक मिनट ये लो एक ही लाए हो गया? उसके पास एक ही बची थी, बहुत सी लड़कियों को, रात में आईस्क्रीम खाने की आदत है न, इसलिए लाया हूँ, मुझे भी देना ए, वो मेरे जूटा है जूटा है, इसलिए तो खा रहा हूँ अ, अरे, अरे, अरे दो, दो ए, अरे, मुझे दो अरे, ए, ऐसे क्यों देख रहे हो कुछ नहीं सरू, सारी लाइफ खुशी से अब तुमारे साथ बिताना चाहता हूँ ओके ना कैसा लगा? बहुत अच्छा लग रहा है यार मैं जब भी अकेला आता हूँ तो ऐसा ही करता रहता हूँ अपनी खुशीों को खुज बनाना पढ़ता है सरू ओ, लाइफ में खुशी से रहना बहुत जरूरी है उसे जिन्दगी पर पाना है तो पहले तुम्ही अपने future के बारे में सोचना हुगा इतना सोचने का वक्त नहीं है मेरे पास, मुझे तो एक ही बात पता है, वो मेरे पसंद की हुई तो, इमिजेटली लव करता हूँ, ऐसा बोल दूँगा, मान गई तो, शादी कर लूँगा, नहीं मानी तो, उसका नसीब, किसी भी एरे गेरे से शादी करके उसे अपनी जिन् ओ और बाइबलू, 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 वाइबलू, पापनृ, ए, गोरी, कैसा लग रहा हूँ, कौन हो तुम, मैं हूँ गोरी, बबलू, ओ, बबलू, तुम हो, तुमारी साइकल में, बैट जाऊं मैं, तुमारे लिए जगह नहीं है, औरेड़ी अंगेज है, ए, याना तरूर मैं हूँ पबलू तुम माइं ब्लॉइंग यार तुम्ही ने तो कहा था हेर स्टाइल दांत स्पैक्स बदलूंगा तो अमिर खान के तरह दीखूंगा इसलिए गेटप चेंज किया आप लड़किया पटेंगी ना बबलू आमिर खान तेरे सामने कुछ नहीं है आज थोड़ा घुमने जाना है मेरे साथ आओ ना ठीक है बबलू बॉस से पर्मिशन लेकर अभी आती हूं वेटकर तरूर तुम्हें एक बात पता है कौन से बात आज किसका बल्डे बताओ किसका अमिता बचन का नाई एश्व सामने वो रहती है जो अब बब्लू का बड़्डे है आज है ना तुम बोर कर चेंगे । तुम्हें कुछ भी याद नहीं है आज बबलू का बड़्डे है अबाबलू चाहूकश भी आज साईकल तुम लेकर जाओ इन हरामियों को मैं सबसिक आंगा बबलू छोड़ दो तुम जाकर रेस्टोरेंट में बेठो जिस्ट लीव इट बबलू ये बबलू लुपाँ अभी बताता हूँ अभी बताता हूँ आजा मुझना आजा ये रुप आता हूँ ये रुप अरो उस लुपाँ को पकबा यार अपने को पैसे वाला समझते थे महाँ डालूँगा बबलू क्या हुआ कूल तुम्हे पता नहीं सरूँ जाकर क्या किया तुमने उनकी दुकान का काच फोर डाला ऐसा क्यों किया तुमने तुम्हे कोई कुछ कहे तो मैं सेह नहीं सकूँगा वो लुप तुम्हे कुछ करेंगे तो तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ सरू बबलू इस सिटी में ये सब आम बात है इसे सीरियसली मत लो हाँ तो एक काम करो जा कर तुम उनकी बात ने सुनो तुम्हारे होश उट जाते उस समय आमिर खान भी ऐसा ही करता ठीक है ठीक है बेट जाओ ठीक है बबलू पहले केक कट करो केक बाद में काटेंगे पहले तुमसे एक बात कहनी है, तुम कुछ फील मत करना ए बबलू, हम दोनों फ्रेंड्स है न, इसमें फील करने जैसा क्या होगा जोक नहीं कर रहा, सीरियस, मुझे तुम कुछ कहोगी तनी क्यों ऐसा सोच रहे हो, मुझे तेरे अलावा कोई फ्रेंड नहीं है मेरे बेस्ट फ्रेंड तुम ही हो न, वो तो ए बबलू, तुम दिल में कुछ भी छुपाए भी न, सब कुछ बता देते हो न, बता बता, सब कुछ बता सरू वो बोलो बबलू, कहो कहो I love you बबलू मजाख नहीं कर रहा हूं, सीरियस हूं वाट? I love you, तुमसे शादी करूँगा Are you serious? Yes, I am serious फिर कभी ऐसा कहा तो, मैं क्या करूँगे मुझे ही पता नहीं, get up from here शरू शरू, तुमसे ही कह रहा हूं, मेरे दिल में जो था मैने बोल दिया तुम में तो कहा था बोलो, इसलिए मैंने तुमसे कह दिया, मैं तुमसे प्यार करता हूं, शादी करना चाहता हूं मेरी उमर कम है तो क्या हुआ, शाजिन की नहीं थी क्या, अभी शेक की नहीं थी क्या तुम समझदार हो मेरी बात को समझो, प्लीज शेट शेट ए रोको, क्यो हो रहे, बबलु तुम ही हो गया हाँ, मैं ही हूँ एसपी साब बुला रहे हैं, चलो अबलदार, या सर चल दी सही है, सारा धेर यांसे साफ कर दो करवा दिया सर ए तरा नाम क्या है बबलु क्या क्या है इस लडके ने दुकान का आइना तोड़ डाला है, सर तुने आइना क्यों फोड़ा मेरी लवर के खातिर हाँ, लवर अब तक मेरी जिंदगी में कोई लवर नहीं हुई तुम्हारी कैसी हो गई इसमें मेरी गलती नहीं है, सर दिल पर हाथ रखके कहूंगा तो भी समझ नहीं आएगा आपको उझे प्रैक्टिकली अनुबोग करेंगे तभी पता चलेगा ओ माइ गाड तेरी उमर कितनी है गलत है, सर बच्चों की उमर और बड़ों की पगार नहीं पुछनी चाहिए ये हवलदार, ये कुछ ज्यादा ही बात कर रहा है इसे जाकर एक बड़िया सी आईस्क्रिम खिला दे चल तुझे आईस्क्रिम खिलाता हूँ चल कपले निकाल ये बबलो, तुम्हें डैंस करना आता है क्या स्कूल में फरस्ट आता हूँ सर ठीक है, तो फिर बड़िया सा एक डांस देखा सॉरी सर, हिरन के बगर मूड नहीं बनेगा तो फिर सोलो सॉंग पर एक नाच दिखा चर्मा मत बेटा मुझसे नहीं होगा सर ये बबलो, ठीक है, तो फिर बड़िया सा एक डांस देखा सर वो बबलु मेरा बेटा है सर उसने अंजाने में कुछ कर दिया होगा सर दया करके उसे माफ किल जिए और जाने दीजे सर ओ वो आपका बेटा है क्या है जी हाँ सर ए अवल्दर सर जड़ा उसे बाहर तो ले आओ ए बाहर निकल आपका बेटा वो ज्यादा ही बोलता है ए बबलो फिर कभी ऐसा काम करेगा ना तो तेरी चमणी उधर दूँगा इसके बालों की स्टाइल देखो यह सिर्फ तेरी वज़े से बिकड़ा है लेकर जाओ इसे आओ बेटा जाओ धन्यवाद सर बचपन का मतलब जब हमें दुनियादारी की फिक्र नहीं थी उन दिनों को सोच कर आप कैसा फील करते हैं एक पेज में लिखकर बताईए बचपन बचपन फ्राक्स निकर के दिन याद है सरू मैंने अपने बचपने फ्राक्स पैनी हुई लड़कियों को देखा है सरू तुम फ्रोक्स से ज़ादा साडी में अच्छी लग रही हो जन्नत की परी की तरह प्यारी लग रही हो बादाम की तरह फ्रेस लग रही हो इसी लिए तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो सरू एक बार मेरा एक फ्रेंड सेविंग करके आया था क्योंकि या पूछा तो दाडी मूच जितनी जल्दी आएंगी उतनी ही जल्दी लड़कियों पिलाईन मार सकते हैं बोला मैंने तुरंत मेरे पापा की सेविंग सेट लेकर उससे दाडी मनाने गया जैसे ये पापा को पता चला उन्होंने मुझे बहुत मारा मैं तुमसे ही शादी करूंगा रोज तुमारे लिए फूल लाऊंगा हामे लड़का पैदा हो या लड़की पैदा हो जो तुमे नाम पसंद है वही रखेंगे तुमे जैसा घर चाहिए वैसा ही घर बनाऊंगा उसमें अपना बैडरूम अच्छे से सजाऊंगा सरू गर्मियों में होलिडी पर चलेंगे वही फैशला करेंगे दो बचे चाहिए तो दो दस बचे चाहिए तो दस तुमे कितने बचे चाहिए सरू कॉमेड़ी नहीं कर रहा हूं हाँ तुमे तो ऐसा ही लगेगा न सच्चा प्यार किया है मने तुमसे सरू कैसे बताऊं समझ में नहीं आ रहा है मैं इससे ज़्यादा अच्छा नहीं लिख सकता Really I love you, सरू सरू, प्लीज सरू, मुझे समझो सरू Really I love you, सरू, प्लीज सरू, मेरी बात सुनो सरू प्लीज सरू, बात करो सरू, सिंचेरी लव करता हूं सरू तुम्हारी इतनी हिम्मद? मैं तुमसे बहुत प्यार हूँ गणपती जी, जब भी मैं मंदिर में आता हूँ मेरे पापा का पर्श चुरा कर, 20 रुपे घर्च करके, नारियल फोड़कर, तुम्हारी पुजा करता हूँ ना किसलिए, सरू से प्यार करवाने की जिम्मेदारी तुम्हारी थी ना, फिर अब क्यू, सारी कानी उल्टी गुमा दी बबलू, तुम मेरे रेगुलर कस्टमर हो, इसलिए कह रहा हूँ करो के सोचा था, तुम्हारा इतना ज्यादा पाऊर नहीं है, पता चल गया, कल से तुम्हारे पास किसी को भी नहीं आने दूँगा, बाहर गेट पर ऐसी आत फैला कर खड़ा रूँगा गोशा थूग दो बेटा, बाजू में बहुत सारे भगवान है, तेरा प्रॉबलम उन्हें बता कर देखो, तेरे बारे में हम सभी मिलकर एक मीटिंग अरेंज करके डिशायर करेंगे जो भी हो जल्दी करो सुवामी मैं ऐसे ही पूछ रहा हूँ, आपको दो पतनियाद जरूरी है? दोनों कहाँ है यार, अली वेलू मंगा मंगपूर में है, वीवी नान्चारी तुरूपती में बैठी है, और मैं यहां केला बैठा हूँ ठीक है, कुछ दिन पहले सरू नाम की लड़की से मिल मुलाकात हुई, वो मेरे दिल को बहुत ज़्याद अच्छी लगी, इसलिए I love you कहा, तो उसने गाल पर मार दिया, हाथ से, यही है क्या, मेरे जैसे सचे प्रेमी के लिए इंसाफ? अरे बद दिमाग मास्टर धिनानाथ बबलू, लव और लॉली पाप का फरक तुम्हें पता नहीं है, यह क्या सुमामी, हिंदी इंग्लिश मिक्स करके बात करे हो, हाँ? हिंदुस्तानी और अंग्रेज लोग सभी लोग मेरे पास आते है, इसलिए मैं हिंदी और इंग्लिश मिला कर बात करता हूँ, मैं अपनी असली भाशा भूल चुका हूँ, मुझे वक्त दो क्या, और थोड़े दिन रुखना होगा, मैं कोई हलवा हूँ क्या, अब इसे काम पे नहीं लगोगे, तो लड़की भाग जाएगी, आज कल बहुत कंपेटिशन हो गया है, लड़कीया कम है, लड़के जादा, एक पे तीन का रेशियो चल रहा है, यानि तीन लड़कों प सुचता हूँ, सबी भगवानों को बुलाता हूँ, तुमारे बारे में डिसकस करता हूँ, इसलिए एक बात ध्यान में रखना, जब तक तुमारा काम ना हो, तुम उस लड़की से दूर रहना, क्या सुवामें ऐसे कह रहे हो, छीची, तिरुपती होकर ऐसी बात कर रहे हो हूँ! प्रूब प्रॉब झाल दया करके फिर कभी यहां मताना ओके शरू, बाए यहां क्यों आए तुम? मताना कहा था ना? तुम्हारी याद आ रही थी शरू तुमसे बात नहीं करता तो अच्छा नहीं लगता है सच में, मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था तुम्हें गुस्सा आया तो मुझे मारो, अभी उसे गाली दीना मुझे भी ऐसे गाली दो लेकिन यहां से चले जाओ ऐसा बिलकुल मत कहना, प्लीज सरू नहीं तो मैं रो पड़ूँगा प्लीज सरू मुझे से बात करो सरू शेशी, उठो बबलू उस बास्टर्ड से बरुबरी कैसी तुम्हारी तुमने तो अंजाने में कह दिया था ओके बहुत बोर हो रही हूँ कहीं गुमने चले क्या येस करेंट मारे पूचता रूब तेरा धानिलाना तेरी अधाता मैं दिवाना मता हुए तुझ पे ये पहनले साड़ी ये चड़के आऊंगा ध्योडी में सारे जग्य साथने ले जाऊंगा तुझको मैं तरा तो चले भीवे तोड़ा खाई मुझ को दे अपने दिल को तम झादे यूँ बेताब ना हो रे ओ फिना बान जाना बें हुए राचानू यूँ पाटा चिक तुझ बेई झाल झाल प्रौज जे लिए बड़ाी हैं मेरी जात पड़ दिल में झेनी पुझी दर्की सी करा दित पांकी चाल गशिए मन मझ है ये मेरा दिल किस ले ये मेरा बता मुझको अब क्या करूँ ऑपने जहने यह दिश्ट में से अन में आला। तुह में क्याल कम तोrah नहों करूआ। एक करें तमारें तु जाना तूंञ तेरा काल मितना तेरी अकाल का मैं पाना मता हू मैं तुझ पे मैं आमें चाह तो मेरी चाह जी वोगे तुम राव में आपूरे तैने मारे विपाचाने मारे आम कमा है दिल जबा है अपके हुम लाद करे दूधी जुपा है नहीं है दिल में है दिल में है तुपान बने ले जुस्त जुदू हूँ जा तेरी रहावो मेरी रखान यास यास ते तु है रखसरा तु है दिल दुबा है उन्से जाना बीटा ना माते बना तुम ले जाना रूप तेरा गात दिलाना तेरी आदाका मैं कि बाना बना हुम आई तुझ पे ले पहन ले साड़ी ये चड़के आओ त घोड़ी पे सारे जगते सामने ले जाओंगा तुझ को मैं तेरा तो चले भी दे बोड़ा ताइप मुझ को दे अपने ले को तक छाड़े यूँ में डाप न हो रे ओ हती ना मानू जाना मैं हुझ तेरा जानू प्लीज़ सरूँ शरू मुझे बचालो शरू अरे तुमारी सरू की उसकूल जाओ जाओ ची सफना देख रहा था ये क्या ये पागल लड़का फिर यहां आ रहा है रोज एक लड़की की नाम से अर्चना करवाता है आज किस लड़की की नाम से अर्चना करवाएगा पंडित जी बोलो किसके अर्चना करनी है आपकी बेटी की नाम पर तो नहीं जितना का वो करो यहाने वाले सारे भक्तों को मैं समझाता हूँ और तुम आज के बच्चे मुझे समझाने आये हो बोलो थोड़ा ज्यादा हो रहा है अगर हार अनन्त लक्ष्मी फूलियार को घुमाना मा एक लेकर सबको बता दूं गया अरे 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 बदमास! बता तो सही! करना क्या है बताएगा तभी करूंगा ना? अभी सर्सवती नाम की लड़की आयेगी. ये लेटर इस थाली में रखकर उस लड़की को दे दो. अरे बदमाश, पंडित के हाथों से ऐसे अपराज के कार्य कराता है, तेरे पिंडिदान करके खुत्तों को खिलाओं बहुत ज़्यादा बोल रहे हो, पंडित हो पंडित की तरह रहो, वरना प्राब्लम हो जाएगी तु यहाँ से जल्दी से जा रहे सनीचर, कोई सुन लेगा तो मेरी इज़त जाएगी वहाँ देखो, वो रोज कलर का ड्रेस पेन कर आ रही है न, वही है लड़की सरस्वती तुम शुरूर जाओ, मैं भी आता हूँ करना ही पड़ेगा, क्या करूं मैं गनपती बप्पा, इस बबलू से मुझे बचाओ वो अच्छे से पढ़ाई करके, फर्स रैंक में पास हो स्वामी काम धाम छोड़ कर, प्यार प्यार कहकर, मेरे पीछे पढ़ गया है वो तो अब कोई फाइदा नहीं, मैंने अल्रेडे एप्लेकेशन भी दे दिया है, मुझे वादा भी कर चुके है कैसे भी करके हमें मिलाएंगे देखो यार, एक बेचारी आके लड़कें को क्यों रोला रहे हो कुवारा रह जाओ मेरी तरह, नहीं तो सन्यासी बनकर हिमालया पर चले जाओ क्या, मैं कुवारा रह जाओ, सन्यासी बनकर तुमारी चोखट पर बैठ जाओ ये आपका समय ने है सुवामी, ये हमारा समय है, तुमारी बिल्कुल नहीं चलती तुमसे कुछनी होने वाला, मैं आपसे बड़ेशे बात करता हूँ ये कैसा लड़का है स्वामी, अब ही तक पीछे पड़ा हुआ है इस लड़के को अच्छी बुद्धी दो, मैं तिरू पती आकर टकली हो जाओंगे यहां भी और रेडिय अप्लिकेशन देती है, टकली होने से, अंधपरदर्शन करने से, कोई फायदा नहीं इस लड़की को भूल जा यार, चाकर किसी दूसरी लड़की को पटा, यह तुमारे हाथ ने आने वाली हलो, क्या कहा आपने, दूसरी लड़की को ट्राई कर लूँ, मैं कोई हलवा हूँ क्या, एक लड़की को पटाने के लिए इतने महीने लग गए, ऐसे ही छोड़ता चला जाओंगा, तक कुमारा रह जाओंगा मेरी बात मान, इस लड़की को भूलने में तेरी भलाई है, क्या, भूल जाओं, तिरूपती का लड़ू हूँ क्या, तुम पागल हो क्या, हाँ, मैं पागल हूँ, यह तुम्हे अभी पता चला, लक्रतुंड महा काया सूरे कोटी, बेटी तुम्हारा नाम क्या है, सरस्व प्लीज सरू मेरे दिल को समझो, मेरे दिल में जो है मैंने वही लिखा है, तुम्हें देखे बिना, बात किये बिना, मैं रह नहीं पा रहा हूँ, धया करके मुझे समझने की कोशिश करो, प्लीज, आई लव यू, अरे बबलू, तुम सच्वेर पागड हो गए हो, हाँ, क्या करूँ बताओ, उस कुए में जाकर कूच जाओ, अंग परदर्शन करूँ क्या, नहीं तो कान में फूल लगा कर सारा शहर गूम के आओ, क्या करूँ बताओ तुम्हें, ओके बबलू, अभी टाइम वेस मत करो, तुम तुम्हारे पेरेंट्स को अपने प्यार के बारे में बता कर आओ, तब मैं तुम्हारे बारे में सोचूँगी, येस, रुको एक मिनट, उसे मैं अनापसनाप कह दिया, सौरी, दिल पर मत लेना, मेरे जशा ना समझ कुछ भी कह देता है, बुरा मत मानना, पहले अख़ट पर आते हैं, मैं उसी का काम करता हूँ, अभी थोड़ी देर पहले कोई आकर आईश्वरया राय से मेरे शादी करवा हूँ, ऐसा कह रहा था, जबकि आईश्वरया की शादी मैं अभिशेक से करवा चुका हूँ, तुम्हारा केस भी कुछ ऐसा ही है, ऐसा मत को सर के बाल दूँगा, बोल दिया न सुवामी, नहीं पहले अपने बाल मुझे आरपन करो, तभी मैं तुम्हारे शादी के बार में सोचूँगा, ठीके सुवामी, ऐसा ही होगा, सरू शेशादी करके फैमिली के साथ आकर मेरे बेटे को भी टकला बनाऊंगा, बाई सुवा सामी ऐसे किये, इसलिए जानना जरूरी है, समझा, सुनने में बुरा लग रहा है क्या, इतना बड़ा बेटा हो गया आपका, आपने कभी सोचा है मेरे बारे में, अरे तेरे बारे में सोच कर मैं क्या करूँगा, गधे का बच्चा, पैदा करने शादी करना भी आपका एक मार खाएगा क्या तू, अरे तू है क्या, तिरी उमर क्या है, मैंने उसी दिन कहा था, ये नयलाए कुछ न कुछ उल्टा सिधा जरूर करेगा, सुना तुमें, अरे ये सब लव क्या है, शादी क्या है तर दिमाग खराब हो गया, क्या, कुछ खराब नहीं हुआ, मैं शादी करेंगे, सुनो, क्या इज़्जत रह जाएगी हमारी कोई सुनेगा तो, अरे अरे चुप हो जाएए, मैं सब पूछती हूँ इससे, अरे वो लड़की कौन है बता, अरे सठी आ गई है क्या, अरे मारने के बज़ाए पूछ रहे ये लड़की कौन है, अरे बाटिय बेटा, वो लड़की कौन है बेटा बोल, सामने के अपार्टमेंट में 302 की सरस्वती, सरस्वती, अभी उसको सबक सिखाते हैं, चलो राम राम, ये क्या है बेटी, ये तुमने क्या कर दिया, इतना नीच काम किया बाप रे बाप, मेरा बेटा है न, सुबह उठते हैं उसकी आँखें, इस लड़की के फ्लैट की तरफ होती है, ये लड़की जब तक ड्यूटी नहीं जाती, तब तक मेरा बेटा स्कूल नहीं जाता तुम्हारी वज़े से मेरी बबलू की जिंदगी बरबाद हो गई है, उसे अच्छा बनाना है तो तुम्हें यहां नहीं रहना चाहिए बच्चा गलती करता तो उसे सुधाना चाहिए, वो छोड़कर तुम कह रही हो कि उसके पेरिंस को समझाओ, उसके लाइफ को बरबाद कर चुकियो, ज़रा उसकी उम्र देखो और खुद की देखो ची, एक औरत होकर ऐसा काम करने के लिए तुम्हें शर्म नहीं आती, लेकिन तुम्हारे जैसे औरत को इस अपार्ट बेट में फ्लेट देना हमारी ही गलती है, इमिटेटली खाली करके चली जाओ यहां से इससे बाते करके कोई फायदा नहीं, धक्ये मार कर निकालो ज्यादा बात मत करना ऐसी लड़की से बात करने ही गलत बात है आपके फ्लेट से इसे खाली करवाएए, नहीं तो इसका सामा निकाल के रोट पे फेक दूँगे बस करो, फ्लीज मेरी नजर में वो हमेशा से एक छोटा बच्चा था अकेली पनन में मुझसे सहारा मिल गया, यह सोचा था मैंने लेकिन इतना रियेक्ट होगा मैंने नहीं सोचा था क्या कह रही है, मजबूरी का फायदा उठा रही है फायदा उठाने वाली मैं नहीं, आप है अगर सच कहूँ न, आपने कभी अपने बच्चों के बारे में सोचा ही नहीं है अपना काम करते हुए अपनी बच्चों को के सेंटर में, रिसिडेंस कूल में पढ़ाया काफी है क्या, आप लोग यही प्यार दे रहे हैं अपने बच्चों को संडे के दिन भी को enjoyment नहीं है मा का रास्ता मा का है बाप का रास्ता बाप का है बच्चों का रास्ता बच्चों का है यही प्यार दे रहें आप अपने बच्चों को सेलफोन दिला रहे गहके सोचते है उस सेलफोन से किस से बात कर रहें कितनी देर बात कर रहे हैं, कोई बात नहीं है, इससे आगे बच्चों के सामने रोमैंस करते हैं, बच्चों के सामने लड़ना जगड़ना होता है, बच्चों के सामने इस सब कुछ, बच्चों के सामने आपकी हैवानियत सब कुछ उनके सामने, मैं किसी से प्यार नहीं करती मैं किसी के साथ भी डेटिंग नहीं करती हूँ मैंने किसी को धोका नहीं दिया है क्योंकि मैं मेरी अगीली जिन्दगी ने बहुत से सबक सिखाए है मुझे आप जैसे इंसानों के साथ रहने से अच्छा है जंगल में जीना बैटर है झाल onze जीना जे झाल झाल जाल अजय कर बाग गया अब क्या हुआ तुने किसी से प्यार किया नहीं तो प्यार करते तो पता चलता कैसा लगता है इसी तरह घुमोगे यहां आने का कारण बताईए बाबा मेरे बेटे को प्यासी चुड़ेल ने पकड़ लिया है कुछ दिनों से इसने पढ़ना लिखना रुखिए आखिर यह लिखना किस लड़की का नाम है अरे लिखना कुई लड़की का नाम नहीं है बाबा वो हम लिखते हैं न पढ़ने के बाद वो ओहू ऐसा क्या ठीक है आगे की कहानी बताओ बाबा आपने फ्लेट में एक लड़की रहती है यह उसके साथ रहता है उसके साथ घूमता है और शादी की बात करता है और जगड़ा करता है बाबा आप इसे किसी तरह ठीक कर दीजे बाबा ठीक है एक काम कीजी बताईए बाबा तुरंत उस लड़की के साथ इसकी शादी करवा दीजे वो चुडल भस मौच आएगी इसका दिल बदलेंगे कहकर आपके पास लेकर आएं शादी करने के लिए क्यों कह रहे हैं ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप क्यों अच्छा नहीं लगा क्या बाबा क्रोधित मत होए बाबा मुझसे गलत बात क्यों करते हो शांती रखिये बाबा शांती रोकड़ा रखकर यहांसे दफा हो जाओ मेरे बेटे के सर पे जो भूत सवार है उसे निकाल कर उसे आम आदमी बना दीजे बाबा हम जाकर आते हैं बाबा तुम बेफिकर हो अब जाओ यहांसे ए बाल प्रेमी इदर आओ तुम्हारी परिशानी क्या है बताया ना मेरे डेडी ने वो मैं सब जानता हूँ तुम सिर्फ मेरे सवालों को जवाब दो प्यार करता रहता हूँ यह क्या कह रहा है किससे लड़कियों से यहां कोई सुन्दर लड़की नहीं है क्या क्या रहे मुझसे मजाग कर रहा है बाबा मैंने आपको कहीं देखा है आपने कुछ गेट अप चेंज किया है क्या कौन है यह बालक क्या है इसकी कहानी बाबा अब मेरे साथ क्या करने वाले हो बैंड बजा बजवाकर लोगों को दावत देकर तुमारे शादी करवाने वाला हूँ मैं किस के साथ सरु के साथ आई आई यह जल्दी आई इस बालक पर शादी का भूत सवार है तंदी बना लो इसे बस करो रुक जाओ ए बाल प्रेमी कैसा लगा भूतनी है या चली गई मस्त लग रहा है बाबा लेकिन भूतनी गई नहीं इससे शुरू हो जाओ इसकी काम बुजा करनी है उतारो अब कैसा लग रहा है बालक वाह मार खाई कोई बात नहीं लेकिन बहुत मज़ा आ रहा है बाबा हाई बबलू सुरू तुम यहाँ हो सुरू मुझे छोड़ कर कहीं मत जाना रोज तुम्हारी याद आती है सुरू यहीं रुको यहीं पर रहना ओके हाँ सुरू कहाँ चलेगे सुरू सुरू कहाँ हो सुरू कहाँ हाँ आपके सपुत्र यहीं कही होगा देख लीजे न अरे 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 ची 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 क्या हो गया है तुम्हें तुम्हें गर्मी ज़ादा हो गई इस लिए ऐसा कर रहा हो उसके कपड़े मुँ में डाल कर उपर से खुश्बू लेते हुए मजा ले रहे हो क्या देखा तुमने इसका पागलपन ये क्या बेठा अच्छे से पड़ लिक कर अच्छे से जॉब करोगे हमारा नाम रोशन करोगे ये पागलपन क्यों कर रहे हो अपना नाम करेगा कर रहा है बत नाम ए तेरी उमर कितनी है अभी तुझे याद दिला आता हूँ समझा अब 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 भी करो तेरी तो आज इससे नहीं छोड़ूगा मैं सुनिये एक मिनिट छोटा बच्चा है उसे प्यार सा समझाएंगे तो समझ जाएगा पहले उसकी बात सुन लेते हैं शायद कुछ अच्छी बात बताने से बदल जाए ठीक है चलो अरे बबलू ये ठीक नहीं है बेटा ये तुम्हारी प्यार करने के उम्र नहीं है हमें इतना दुख क्यों दे रहे हो बिल्डिंग के सभी लोग तुम्हें बुरा कहते हैं तो हमें कितना दुख होता है तुम्हें पता है बेटा सहन नहीं होता है बेटा बेटा, हम जो भी करेंगे तेरे भले के लिए करेंगे, तुम पढ़ लिक कर, अच्छे पोजिशन पे काम करोगे तो हमें खुशी होगी बेटा, ऐसे बुरे काम करना छोड़ दो, बड़े होने के बाद तुम्हारी पसंद के लड़की से शादी करवा देंगे ऐसे कभी मेरे बाजू में बेट कर इतने प्यार से बात किया आपने, जब भी देखो आपके जगडे गाली गलोज, कुछ कहा तो बेल्ट निकालकर मारना शरू कर दिया, सरू कितने प्यार से बात करती पता है, आप लोगों का प्यार ने मिला मुझे, उससे मिला, इसलिए उ हमारे शरीर में कई प्रकार के हॉर्मोंज होते हैं, वो हमारी उम्र के हिसाब से कम्या ज्यादा होते रहते हैं, जिससे हमारे शरीर की बनावट में उम्र के साथ फर्क आने लगता है वहाँ और भी हैं, आओ सुरू, पसंद कर लो, तुम्हें जो चाहिए वो, यह अच्छा है ना बहुत अच्छा है बबलू, मैं बिल पे करके आता हूँ, तुम यही रुको ये लो आओ सुरू, चलते हैं, कितना? तुम्हें इससे क्या, ये लो ये क्रेडिट कार्ट तेरे पापा का लगता है, गलत है न? मेरे पापा का नहीं, मेरे दादा जी का है, मेरा हक नहीं है क्या? तुम्हारे मेहनत से कमाई हुए पैसों से, छोट ऐसा गिफ्ट दोगे तो काफी है, इतना पैसा खर्च करके देने की जरूरत नहीं है ठीक है बबलू, मैं तरी फ्रेंड हुआ है, डोंट गे डिसपॉइंट ठीक है, चलो तुम्हें मेहनत करके कमाई पैसों से, छोट ऐसा गिफ्ट दोगे तो काफी है, खुशे से ले लूँगी हमारी शरीड की जो लंबाई बढ़ती है या मोटापा बढ़ता है, तो वो इनी हार्मोन्स की वज़े से होता है इनके कम या ज्यादा होने से हमारा शरीर दूर्बल होने लगता है, इसी लिए इनका संतुलन होना बहुत जरूरी है इस संतुलन को बनाई रखने के लिए हम कई तरह की विटामिन्स का सहारा लेते हैं सरू घर में है क्या? सरू फ्लेट खाली खरके चली गई बबलू बिन तेरे रहते खामोश अब हम है खुदा पे भी अब तो यकी कम बिन तेरे रहते खामोश अब हम है खुदा पे भी अब तो यकी कम तेरी यादों में हम तेरी यादों में हम डूबे रहते हैं तनहा युँ हम दम बिन तेरे रहते खामोश अब हम है खुदा पे भी अब तो यकी कम हुदा पे खामोश अब तो यकी कम बीते लम्हों की आदे जब आती मेरी आँखों में असु दे जाती बीते लम्हों की आदे जब आती मेरी आँखों में असु दे जाती मर रहा जीते जी सासे बस चल रही ये सजा प्यारे की क्यों मुझे मिल रही बिन तेरे है अधूरे ओ हम दम बिन तेरे है अधूरे ओ हम दम प्यार में सहरे है हर सितम हम बिन तेरे में अकेला थाई तेनो तुसे मिलने को तरसा था उतना खो गया भीड में जब तुम रूठ गए मुझे को मिलके भी तुम अजना भी बन गए मुड के मैंने तुम्हें कितना देखा मुड के मैंने तुम्हें कितना देखा मुझे को पर तुमने क्यों ना रोका तेरी यादों में हम तेरी यादों में हम डूबे रहते हैं तनहायु हम दम बिन तेरी रहते खामोश अब हम है खुदा पे भी अब तो यकिकम तुम्हारे लिए लाया हूँ सुरू जबसे मैंने होश शमाला है कोई भी मेरे साथ दोस्ती नहीं रखता था मेरे स्कूल वालों को अपार्टमेंट में मैं सबको एक इडिट की तरह दिखाई देता था मेरे सारे फ्रेंड्स की गल्फरेंड हैं जब मैं उनको साथ में देखता तो मेरी वे एक गल्फरेंड होती कितना अच्छा होता ये सोचता था उसी समय तुम मुझे मिल गई दोस्तों ने भढ़का दिया मैं एक यूजलेस फेलो हूँ फ्रेंट्स की साइकल जीतने की खाते तुम्हें गल्फ्रेंट बनाऊंगा शर्त लगा लिए मेरे माबाप ने कभी भी प्यार से पास बुला कर ऐसे रहना है ऐसे करना है कभी नहीं बताया उन दोनों का प्यार तुम दे रही थी तो इस सारी दुनिया को छोड़कर में तुम्हारे ही पास रहना चाता था उस फंक्षन में तुम मेरे साथ थी तो मुझे कितनी खुशी हुई पता है कब सुबा होगी कब मैं फिर तुमसे दोबरा मिल पाऊँगा राध बर तुमारे बारे में सोचते हुए सोग जाता था पता नहीं तुमसे प्यार हो गया या ये प्यार का अट्रेक्शन मुझे भी पता नहीं मैं ही नहीं मेरी एजवाले सभी लड़कों में कन्फूजन रहता है लेकिन मैं कन्फूजन में नहीं हूँ एकदम कलियर हूँ मैं मेरे दिल की बाद छिपाए बिना तुम्हारी साथ शादी करूँगा कहा था तुमने थपड मारा तभी पता चला तुम मुझे प्यार नहीं करती तुमने मुझे कहा कि अपने पैरेंस को कन्फूजन करो मैं तब भी नहीं समझ पाया कि तुम मुझे दूर होना चाहती हो तुमसे पहली बार मिला तभी मुझे मार कर भगा देना चाहिए था तभी मैं अच्छा पड़ पाता था किसी से कभी तो शादी करोगी न वो मैं क्यों नहीं हो शकता बहुत प्यार करता हूँ सरू इस से और ज़्यादा तुम्हें अच्छा नहीं समझा सकता हूँ मेरे साथ चलो बबलू तेरी अच्छी लाइफ है अच्छो से पढ़ोगे तो अच्छी जॉब बिलेगी उससे तेरी लाइफ सेटल हो जाएगी तब तेरी खातिर मेरे जैसी लड़किया क्यों मैं खड़ी होँगी बबलू तुम्हें जो लड़की चाहिए उसी लड़की से शादी कर सकोगे तुम मुझे तुम जैसी लड़की चाहिए वो तुम ही हो बबलू तुम्हें कैसे समझाओ समझ नहीं आ रहा कैसे भी समझाओ समझ जाओंगा अरे बबलू प्लीज मुझे छोड़ दो बबलू तेरी मेरी जोड़ी सही नहीं है तेरी उम्र कितनी है मेरी उम्र कितनी है तुम छोटे से बच्चे हो बबलू असल में तुमसे क्लोज होना मोफ होना मेरी गलती थी इसलिए अभी दुखी हो रही हूँ ये सब मुझे पता नहीं, तुम मुझे पसंद हो असल मैं? मुझसे तुम्हें क्या चाहिए? मेरी सुन्दरता, मेरा शरीर, जो चाहिए ले जाओ ले लो ये सब मुझे नहीं चाहिए, तुम्हारा दिल चाहिए तुम प्यार नहीं करोगी कोई बात नहीं मैं तुम्हें प्यार करता हूं प्यार करते हो तुम पागल हो क्या इडियट मेरे जैसे लड़के से प्यार करके क्या करोगे तुम हां शादी करूँगा ओके अब तुम्हें एक सच बताती हूं मेरे बॉइफ्रेंड के साथ नेक्स हम खड़ सुनु, िड़र को चे सी घूत दों हा को। isccी इसका है क्जू शख है क्जू करो這邊 शर पहे जू झाँ। इता है वे तो यह किया कर दिया ने पुस्त कि शरू सरू सरू अधिए बबलु के प्रेंट्स आप ही हागए यह याद कर दोक्टर वह आ जाएगी तो रिलेक्स हो जाएगा तो तो बेटी सरस्वाती बबलू होस्पिटल में है तुम्हें बहुत याद कर रहा है ठीक है चलिए क्यों रो रही है सरू मैं ठीक हूना जब तक तुम हो मैं खुशी से रहूँगा सरू तुम खुशी से रह सकते हो मैं नहीं रह सकते ऐसा काम क्यों किया तुमने तुम्हें कुछ हो जाता तो तुम्हारी खातिर कुछ भी कर सकता हो सरू तुम मरने को कहोगी मर भी जाऊंगा इसे बात मत करो बबलू, तुम्हें देखकर मुझे अपने आप पर शर्म आ रही है, क्यों दोस्ति की तुमने, मुझे मौत आ जाती तो अच्छा था प्लीज सुरूर, ऐसा मत काओ, ऐसा मैं सेहन नहीं कर पाऊंगा पागिल की तरह बाते मत करो बबलू, किसलिए किया ये सब, इस उम्र में ये सब कुछ अच्छे से पढ़ लिखकर, खुशी से अच्छा काम करो अच्छे देखकर शर्म आ रही है न, शर्म आए बिना, और क्या करू कहो, ऐसा करोगे तो, मैं नहीं, सबही लोग, तुम्हे पुरा कहेंगे पबलू फिर क्या करूँ मैं, तुम शादी कर रहे ही हो कहा था न, ऐसे में मेरा जिना बेकार है, तुम्हारे साथ को योर रहे हैं मैं देख नहीं सकता सरू अब फिर फोलिश के तरह बात कर रहे हो तुम, ट्राइ टू अंडरस्टेंड में, हम दोनों एक नहीं हो सकते हैं बबलू एक बार, आई लेव यू कह दो न, प्लीज कहूं कि तु भूल चाओगे क्या तो फिर मत कहो, तुम्हें भूल पाना बहुत मुश्किल है भूल चाना है तो, मुझे क्या करना होगा तुम कुछ भी करो, मैं तुम्हें भूल नहीं सकता इसलिए मैंने अपने दोनों हाथों को सजा दी है तुम्हारी खातिर अरे बबलू गम मेरी लाइफ में, मैं किसी से नहीं डरी मैंने किसी गया कि हाथ नहीं फैला है फर्स टाइम मैं तुम से मांग रही हूँ एक वाधा करो कहो लाइफ में फिर कभी मेरी खादिर ऐसा काम नहीं करूँगा कहके प्रॉमिस करो मैं भी एक वाधा चाहता हूँ मुझे भी तुम प्रॉमिस करो कहो जिन्दगी भर किसी और से शादि नहीं करोगी मुझे से वाधा करो बबलू क्या हुआ तुमें रो क्यों रहे हो सरू तुम यहीं हो फिर वो वाध मेरी क्यों बोला कि तुम चली गई हो उससे छोड़ो मैं तुमें छोड़कर जा सकती हूँ क्या अब तुमें क्या चाहिए ये बताओ कुछ भी दे सकती हो क्या कुछ भी कहो नो नहीं कहोंगी अगर मैं चुमा मांगू तो ओ शिट इतनी से बात इसके लिए क्यों शर्मा रहे हो यहाँ रोहित प्लीज जिस्ट गो शरू मेरे पापा को मैं समझा दूँगा एक बाद मेरे घर तो आओ न रोहित क्यों अपना टाइम पर बाद कर रहे हो मैं शादी नहीं कर सकती कहा न अगम से पैसे वालों को बहुत मिल जाएंगे किसी और से शादी कर लो प्लीज प्लीज गो अवे शरू मैं मनाँगा पापा को शरू बास सुरू वाट लोईस दू फो यू शरू कमोन यार प्लीज मैं तुम से एरा हूं समझ मने आता क्या क्यों मुझे सता रही हो तुम मुझे पागल समझे हो क्या यू प्लैडी आए शरू अरे पागली कितनी पार सब जाओ तुझे यह शिट मेरी सरू को मारता है सरू सरू मैं बभलू हूं सरू उठोँ सरू उठों सरू उस ईडियेट को मैंने मार दिया सरू शरू प्लीज, उटा सरू, पबलू, सरू पबलू, तुम हाँ सरू, मैं हूँ कैसी हो शरू, अब कैसी हो तुम, उसे मार दिया, सरू, मार दिया मार दिया, पीज, मारा उसे रोहित, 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 रोहित Gir is dead मर गया बबलू, पर तुम्हें चेले जाओ तुम्हें छोड़ कर मैं नी जहूँगा सरू मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा, तुम जहां रहोगी, मैं भी वही रहूँगा सरू पागई कही का जाओ, तुमसे कह रही हो ला जाओ, तुमसे कह रही हो बापा जाओ बबलू के गुनाह की सजा सरू ने अपने उपर ले ली और अदालत में अपना गुनाह को बूल कर लिया सरू सुन रीटा, इसका नम सरस्वती है, इसे यहां का काम समझा दे आओ बेटी आओ हाँ हाँ हाँ, चलो, देखना काम करो एः, ठीक से काम करो, एः, चलो चलो काम करो, ठीक से जडो मारो, हाँ एः, तुमसे मिलने कोई बबलू आया, चलो तुमने कोई गुना नहीं किया, तुम्हें कभी न कभी बाहर लेकर जाओंगा सरू कैसी है ये दुनिया, अपना नहीं कोई, दिल पिंजरे में कैद यहां रोए जाने गम कोई न, क्यूं बहे ये आंसू, यहां दर्द कैसे कोई अपना कहे जिन्दगी है खफा, बिन कसूर ये सजा, खामोशी जीवन है, तुमसे हो के जुदा कैसी है ये दुनिया, अपना नहीं कोई, दिल पिंजरे में कैद यहां रोए ची-ची, बच्पन से मैं इस लड़के को कुछ भी कहता हूँ, उसको उल्टा करने की आदत पड़ गई है इस पागल को, अरे, इंजीनिर डॉक्टर बनने को कहो, तो लॉप पढ़ेंगे ये, हमें क्यों इतनी तकलिफ दे रहे हो तुम, डैडी, मुझे जो पसंद है, मैं अल्रडी कॉलेज में फीस भर चुका हूँ, बेटा, डैडी जो कहरे हो सुन ले, अच्छा डॉक्टर बंचा बेटा, ममी, मैं डैडी के हिसाब से चलूँगा, तो मेरी जिन्दे की ताबा हो जाएगी, प्लीस तुम डैडी से कहो कि इसके बारे में उससे बात न करे, बाक सुनो सरस्वती, वो जीलर सहाब तुमें बहुत पसंद करते हैं, वो तुमें बुला रहे हैं कैसी है ये दुनिया, अपना नहीं कोई, दिल पिंजरे में कैद यहां रोए जाने गम कोई न, क्यूं वहे ये आँसु, यहां दर्द कैसे कोई अपना कहे जिन्दगी है खफा, बिनकसूर ये सजा, खामोशी जीवन है, तुम से हो के जुदा कैसी है ये दुनिया, अपना नहीं कोई, दिल पिंजरे में कैद यहां रोए बेटा बबलू, हम तुमें समझ नहीं पाए, प्यार तो हर कोई कर लेता है, लेकिन जिस लड़की से प्यार किया जाए, उसके लिए इतना कुछ करना बड़ी बात होती है, तुम ये केस जरूर जीतोगे जिस लड़की से प्यार किया उसके साथ खुश रहोगे, इससे बढ़कर हमें और क्या चाहिए, इस केस में तुम जरूर जीत के आओगे बेटा यूर आनर यूर आनर इस केस में मिसिस शालिनी को पहली गवा के रूप में पेश करने के लिए आदालत से इजाज़त चाहता हूँ आपका नाम? मिसिस शालिनी राओ राओ जी क्या करते हैं? मेरी पती जेकी कॉलेज में साइंस की प्रोफेसर है राओ जी की आप अकेली वाइफ है या उनकी कोई और भी वाइफ है? वाट दो यू मेन? मेरे सवालों का जवाब दीजिए राओ जी की आप अकेली वाइफ है या कोई और भी है? नहीं, मैं अकेली हूँ आपके राव जी के अलावा किसी और के साथ समन्द थे इस केस में एक गवहा बहुत इंपोर्टेंट है इसी के अधार पर पहले मेरे क्लाइंट को सजा दिलवाई गई थी इसी लिए इनको बताना होगा सच या जूट जाना बहुत ज़रूरी है जूट है जूट है मैंने दो बार शादी नहीं की है तो फिर एक बार हुआ क्या सच बताई जूट साब सबूत देख लेंगे तो सच सामने आ जाएगा अदालत को गुम्रा करने के जुर्म में कम से कम आपको तीन साल जेल की सजा हो सकती है बापरी जेल मैं सच बताते हूँ मेरी इससे पहले नाकपाल नाम के कॉंट्राक्टर से शादी हुई थी लेकिन दो सार होने से पहले ही उन्हें ने मुझे तलाग दे दिया उन्होंने नहीं दिया मिशिशालीनी ने उनको तलाग दिया था उनकी कमाई से इनका आशवाराम पूरे नहीं हो रहे थे माफ कीजिए और अनर आपको समिट के हुए सबूत सिर्फ को और एक आगज है मिशिशालीनी के जुबान से सच उगलोवाने के लिए ऐसा करना पड़ा इसके लिए अदालत से माफी चाहूंगा भगवत गीता पर हाथ रखकर सच बोलने की कशम खाकर आपके सामने जूट बोलने वाली मिशिशालीनी जी के ब्यान के आधार पर कुछ साल पहले मेरी क्लाइंट को सजा सुनाई गई थी मिशिशालीनी जी अब आप जा सकती है अब मैं एक और एहम गवा आपके सामने हाजिर कर रहा हूं ये मेरी क्लाइंट है सर्श्वती कतल होने से पहले के इनकी कंपनी के बोस MD के जायदाद के कागजात हैं उन्हें मरे हुए दो साल हो चुके हैं इन कागजात के मताबिक कुंदन शाह ने अपनी सारी जायदाद संटेरेसा अनाथासरम को डोनेट की थी उस टरस्ट का काम मिश सर्श्वती जी को दिया था इतना ही नहीं जुर्म चुपचाप सहकर जेल जाने तक उनकी कमाई में से आदा हिस्सा उस अनाथासरम को डोनेशन के रूप में जाता है इनका कमाया हुआ पैसा जहां ये पढ़लिक कर बड़ी हुई उस अनाथासरम को दान करने के लिए दे दिया है एसी देयालू मिश सरस्वती जी पैसो की खातिर उस रोहित सिंग का कतल कर सकती है क्या कम से कम 20 क्रोर जायदात के मालिक रहे इनके बौस कुंदन शा अपनी सारी जायदात इनके नाम करने को तयार थे पर इन्होंने मना कर दिया एसे में पैसो की लालच में इन्होंने रोहित का कतल किया कहना कहां का इंसाफ है एक बार आप ही सोचिए आदालत से अनुरोद कर रहा हूँ That's all Your Honor Your Honor हमारे डिफेंस लायर विजय दिननानाथ के दिखाए हुए आधार के मताबिक अगर ये कतल सुरसती दे नहीं किया ये बात सच है तो फिर रोहित के हत्या के पीछे वो दूसरा आदमी कौन है वो आदमी कौन है ये फैसला हुए बिना अल्रेडी सजा काटरी मुझरिम को छोड़ देना अदालत के खिलाफ है Your Honor लगता है हमारे यूअ लॉयर कानून को बदल कर लिखने की कोशिश कर रहे है इनकी बातों से आदालत क्या आर्थ निकालेगे Your Honor इसका समाधान मेरे पास है Your Honor लेकिन उससे पहले मैं ये वर्दी निकाल कर वहाँ खड़े होने की अनुमती अदालत से चाता हूँ योरानर भगोद गीता पर हाथ रखकर कसम खाता हूँ सब कुछ सच कहूँगा जूट नहीं बोलूँगा नए सिरे से पेश किये हुए गवा सबूतों को परिशिरन करने के बाद चरस्वती नाम की मुजरिम अकेली ने अत्या किये कहकर फैसला नहीं हुआ है इसलिए आखरी फैसला सुनाने तक चरस्वती को साधरन बेल मंजूर करने का आदेश देते हुए मिले हुए नए सबूतों की मदद से पुलिस वालों को चान बीन करने की अदालत आदेश देती है अब तो मैं जान सकती हूँ कि आप कौन है आपको मास्टर दीनानाथ याद है मास्टर दीनानाथ मतलब बबलू बबलू वो बबलू मैं ही हूँ तुम बबलू सरू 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 चुप्चाप क्यों गा रही है तुमने अंदर रहकर सोजा काटी है मैंने बाहर रहकर नर्क भोगा है जिन्दगी में गल्ती की उसे सुधारने के लिए ला पड़ा मैंने तुम्हें बाहर लाने के लिए कितने रात सोया तक नहीं पता है तुम्हारी उमर 40 साल हो 50 साल हो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता आगर ट्यार का उमर से क्या संबंद है वो किसी भी उमर में किसी के साथ भी हो सकता है इस दुनिया में मुझे पसंद आही हुई पहली लड़की तुम ही हो मैंने तुम्हें उसी दिन कहा था मेरी पसंद की लड़की के खातिर सारी जिंदगी वेट करूँगा अब भी तुम्हें कुछ नहीं कहा तो मैं सारी जिंदगी ऐसे ही रहूंगा मैंने उसी दिन कहा था मेरी पसंद की लड़की के खातिर सारी जिंदगी वेट करूँगा बबलू अब भी तुमने कुछ नहीं कहा तो मैं ऐसे ही तुम्हारी खाती जीता रहूँगा बबलू बबलू आई लब यू याद बबलू आई लब यू मैं अनात की तरह जी रहीती अनात नहीं हूँ कहकर मेरी खाते एक इंतजार कर रहा है कहकर अभी पता चला किसलिए तुम मुझसे इतना प्यार करते हो किसलिए मुझे फिर से अकेली बना रहे हो तुम पास आकर दूर चले जा रहे हो जाने अन जाने में गलती हो गई किसी एक को तो सजा काटने ही थी ना तुमारी खातिर इतने साल इंतर किया मेरे खातिर थोड़े दिन वेट नहीं करोगी क्या तुमारे खातिर मैं कितने भी साल वेट कर सकते ही तुम्हें हसतेगे देखना चाहता हूँ हसो न, एक बात प्यार में जिन्दगी बरबाद होती है ऐसा कहा जाता है लेकिन प्यार में बबलू की जिन्दगी आबाद हो गई सरस्वती से वो इतना प्यार करता है इसी लिए उसमें जीने की चाह पैदा हो गई समुंदर में भटके हुए उसके प्यार की कश्टी को एक किनारा मिल गया सरू से वो इतना प्यार करता है इसलिए उसने प्यार में जीत हासिल की प्यार करने के लिए उम्र की कोई सीमा नहीं होती उसके प्यार ने इस बात को साबित कर दिया था I love you मैं प्रेमी बनकर जीत गया प्रेमी बनकर जीत गया